हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी। मेरा नाम हिमांशु सिंह, आप देख रहे हैं स्टडी स्टडी। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Complex analysis में वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा चल रहा है और ये सीरीज है कन्फॉर्मल रिप्रेजेंटेशन में, जिसमें डिस्कस करने वाले हैं Bilinear transformation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसको हम कहते हैं mobius transformation भी कहते हैं। ठीक है, तो आज इसका डिटेल लेक्चर लेने वाले हैं और अपने पिछले लेक्चर में हमने ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में डिटेल लेक्चर लिया था, जिसके टाइप्स हमने बताए थे। Linear transformation में हमने आपको बताया था और Linear transformation के टाइप्स हमने आपको बता दिए थे, ट्रांसलेशन बताया था, मैग्नीफिकेशन बताया था, इन्वर्जन बताया था और साथ ही साथ मैंने आपको इसमें इनके क्वेश्चन भी कराए थे। ठीक है, मैग्नीफिकेशन में और इन्वर्जन में और ट्रांसलेशन में क्या कंडीशन होती है और ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ये भी मैंने बताया था। अपने कंटेंट में मैंने आपको बताया था कि क्या क्या हम डिस्कस करने वाले हैं। ये इसका डिटेल लेक्चर हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा तो पहले लेक्चर आप लोग देख लीजिए। ठीक है, इसमें मैं इंट्रोडक्शन ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन कर चुका हूँ, definition with example of translation, rotation, magnification, inversion, ये भी हम लोग कर चुके हैं। Bilinear transformation जो आज का लेक्चर हमारा है वो Bilinear transformation पर है। mobius transformation वो भी हम आज और डिस्कस करेंगे। मोबियस मतलब है एक ही चीज़, लेकिन इनका नाम ऐसा क्यों पड़ा वो भी हम आपको बताएंगे। Critical point इनवेरिएंट और साथ ही साथ critical point जो हमारे पास होता है, इनवेरिएंट बोलो या फिर फिक्स पॉइंट बोलो, वो इस, इस सारे पॉइंट पे डिस्कस होगा। क्रॉस रेशियो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक लेक्चर में सब कुछ नहीं हो पाएगा। ऑलरेडी सभी लेक्चर हमारे एक घंटे प्लस जा रहे हैं। ठीक है, normal form, parabolic form, hyperbolic form, elliptical form and loxodromic form, ये क्योंकि फिक्स पॉइंट पे ही डिपेंड करते हैं, इसीलिए यहाँ पर ये भी डिस्कस किया जाएगा, है ना। तो ये भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि फिक्स पॉइंट पढ़ाएंगे तो ये भी पढ़ा देंगे, तो एक ही साथ में टॉपिक हमारा खत्म हो जाएगा। एक सीरियल वाइज में लेक्चर चल रहे हैं, सिक्वेंसली चले चल रहे हैं। अगर आप लेक्चर बाय लेक्चर फॉलो करोगे तो आपको चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बस तीन लेक्चर बनेंगे, तीन लेक्चर में चैप्टर हमारा कवर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हमारा ये सेकंड लेक्चर होगा, फिर एक लेक्चर और आएगा जिसमें हम कवर करेंगे। अच्छा, जो थर्ड लेक्चर आएगा उसमें ये तो समझ में आ गया सर इस लेक्चर में क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। थर्ड लेक्चर में हम क्या करेंगे, क्रॉस रेशियो बताएंगे। क्रॉस रेशियो से जो हमारा mobius transformation बनता है उसके बारे में सिखाएंगे। फिर किसी एक ट्रांसफॉर्मेशन को किसी एक mobius transformation या Bilinear transformation के अंडर में उसको कैसे हम लोग उसका इमेज दिखाते हैं वो भी हम आपको बताएंगे, अपने नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे उसको। ठीक है, तो आप लोग को वो इमेज दिखाना भी सिखाया जाएगा उसी में, तो सारे पॉइंट क्लियर कराए जाएंगे। तो बहुत कुछ सीखने वाले हैं हम लोग। ठीक है, तो फिलहाल के लिए अभी लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं और आज के लेक्चर में हम लोग सीखेंगे Bilinear transformation के बारे में सीखेंगे। तो चलिए Bilinear transformation का लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। क्या कहता है Bilinear transformation या फिर mobius transformation में हम लोग बात समझ पा रहे हैं। बाइलिनियर तो नाम से पता चला, बाई मतलब दो चल रहे हैं, लीनियर मतलब जिसमें दो लीनियर हो जाएं। तो दो लीनियर का मतलब क्या होता है, अपने पास दो प्लेन होते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं, एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन में हम लोग जानते हैं, अभी तक हम लोग क्या सीखा, फंक्शन सीखा। तो फंक्शन सीखा, अब फंक्शन के बाद सीधे हम क्या बात करेंगे, उसको ट्रांसफॉर्मेशन बात करेंगे। फंक्शन में क्या होता है कि किसी एक सिंगल वेरिएबल के लिए एफ एक्स इक्वल टू हम लोग क्या सीख लिया, वाई, यानी कोई एक्स रखेंगे तो जो वैल्यू आएगी उसको क्या बोल देते हैं, वाई रख देते हैं। तो इसको अगर हम ग्राफ बनाएं तो किसी एक ही प्लेन में हमारा ग्राफ बन जाता था, एक्स वाई प्लेन में ग्राफ बन जाता था, जिसको हम नाम देते थे फंक्शन, फंक्शन नाम देते थे ना। इसमें हम लोग बहुत सारी बातें, फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है, ये सारी बातें हमने सीखी थी। लेकिन क्योंकि हम ट्रांसफॉर्मेशन जो कि फंक्शन जैसा ही है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास जेड रखते हो, जेड तो ऑलरेडी एक टू डी प्लेन है, जेड का मतलब ये होता है एक्स कमा वाई। अब ये ऑलरेडी टू डी प्लेन लेकर आ रहा है, अब टू डी प्लेन आप डाल रहे हो और निकलेगा क्या, वो भी एक टू डी प्लेन निकलेगा। तो जाहिर सी बात है कि इसका जो ग्राफ होगा वो एक सिंगल पेपर में तो आप डिनोट कर नहीं पाएंगे, उसको डिनोट करने के लिए मुझे डबल पेपर सीट चाहिए। तो डबल पेपर सीट का मतलब ये हुआ कि हम एक एक्स वाई प्लेन ले लेते हैं और एक प्लेन को नाम दे देते हैं क्या, एक प्लेन का नाम दे देते हैं यूवी प्लेन नाम दे देते हैं, ठीक है, यूवी प्लेन नाम दे देते हैं। तो यहाँ इनके पॉइंट जो होंगे इनके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे आपको यूनिकली पॉइंट मिल जाते हैं, यूनिकली एक्सप्रेस हो जाता है, और इसी को हम कहते हैं क्या, इसी को हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन कह देते हैं। क्या कहते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन कह देते हैं। जो भी हमने आपको बताया था, जो कि लिखा कैसे जाता है, जो कि लिखा जाता है कि एफ जेड डालेंगे हम तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा डब्लू मिल जाएगा। नहीं, डब्लू जो होता है डब्लू बराबर एफ जेड का कोई फंक्शन हो जाता है। अब यहाँ जेड, जेड मतलब एक्स वाई प्लेन डालोगे तो मुझे यहाँ पे यूवी प्लेन आपको जाके मिलेगा, तो वही हमारा क्या कहलाता है, यही हमारा कहलाता है ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। तो ये हमने ट्रांसफॉर्मेशन सीखा एज अ फंक्शन, जैसे वहाँ फंक्शन वर्क करते हैं यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन वर्क करेंगे, ठीक है। अब ट्रांसफॉर्मेशन में क्या बताया था मैंने कि अगर मान लो कभी कभी क्या होता है कि हम लीनियर रेक्टेंगल डाल दें, ठीक है, जैसे हमने कभी कभी यहाँ पे सर्कल डाल दिया तो मुझे मुझे वहाँ कुछ और मिल जाएगा। तो इस टाइप से हमें काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं बहुत कुछ देखने को मिलेगा जिसमें हम थ्योरम भी कुछ करेंगे, ठीक है। स्ट्रेट लाइन डालेंगे उधर मुझे सर्कल मिल जाएगा, और इधर सर्कल डालेंगे उधर स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा। ये mobius transformation में एक स्पेशल टाइप होता है, वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। वो नोट पॉइंट आपको वो थ्योरम ही प्रूव कराएंगे पूरा, क्योंकि वो msc और bsc में काफ़ी पूछे जाने वाली थ्योरम होती है, तो उसको पूरा विधिवत से प्रूव कराएंगे। और ये जो रिजल्ट होता है ना आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम के अलावा भी, जैसे कि कंपटीशन एग्जाम से iit gate तैयारी कर रहे हो या फिर आप csir net की तैयारी कर रहे हो, तो वहाँ पे भी ये एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट की तरह कार्य करता है, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं mobius transformation में। तो ये क्या होता है, a transformation, a transformation, transformation definition देख लेते हैं, फिर आपको एग्जांपल देकर समझा देते हैं, ठीक है। Of the form, of the form किस फॉर्म में होता है बोलो सर, डब्लू बराबर हमारे पास होता है A Z plus B upon C Z plus D होता है, इस फॉर्म में होता है। और इसी को हम कह देते हैं क्या, इज कॉल्ड, इज कॉल्ड, ठीक है, Bilinear transformation या फिर mobius transformation, ठीक है, या फिर इसको क्या बोलते हैं, लीनियर फ्रैक्शनल ट्रांसफॉर्मेशन। ये तीन नाम में से कोई भी नाम आप ले सकते हो, मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे होता है। बाई लीनियर इसलिए बोला गया क्योंकि यहाँ पर डब्ल्यू भी जो होता है वो हमारे पास वन डिग्री का होता है और जेड भी जो होता है वो भी वन डिग्री का होता है, इसलिए इसका क्या नाम दिया गया, बाई लीनियर नाम दिया गया है। मोबियस इसलिए नाम दिया क्योंकि इसका पहला जो चरण होता है W upon one equal to A Z plus B upon C Z plus D ऐसे होता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा sir W C Z सी डब्ल्यू जेड बोल सकते हो, और प्लस हमारे पास हो जाता है यहाँ पर डब्ल्यू डी हो जाता है, ठीक है, और माइनस हो जाता है ए जेड हो जाता है, और माइनस हो जाता है B, this is equal to zero. इसका हमने क्या कर दिया, मोबियस कर दिया, हमने ब्रेक कर दिया है, इसको अलग अलग कर दिया है, और ऐसे ब्रेक करने को तरीके को मोबियस कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो जब भी कोई क्वेश्चन होगा फर्स्टली उसको मोबियस ही किया जाता है, तो जैसे हम फिक्स पॉइंट सिखाएंगे उसमें भी मोबियस ही पहले किया जाएगा। तो जब मोबियस हम कर रहे हैं इसलिए इसका इस ट्रांसफॉर्मेशन का नाम पड़ जाता है mobius transformation नाम पड़ जाता है। और क्योंकि यहाँ पे दोनों हमारे पास सिंगल सिंगल यानी कि डिग्री वन डिग्री वन के होते हैं, इसलिए इसको Bilinear transformation नाम दिया गया है। और लीनियर फ्रैक्शनल ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए बोला गया क्योंकि ऊपर भी लीनियर हमारे पास है, नीचे भी लीनियर है, इसलिए इसका जो नाम पड़ा है लीनियर फ्रैक्शनल ट्रांसफॉर्मेशन भी नाम पड़ा है, लीनियर फ्रैक्शनल ट्रांसफॉर्मेशन। ये बात याद रखो कैसा होता है। लेकिन इसको डिफाइन करने के लिए एक अपनी एक खुद की कंडीशन होती है। क्या कंडीशन होती है कि ए डी मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई करो इसका कोएफिशिएंट यहाँ से A D minus B C, A D minus B C does not equal to zero होगा तो हमारा ट्रांसफॉर्मेशन डिफाइन हो पाएगा, Bilinear transformation उसका नाम देते हैं हम लोग, ठीक है। तो यह हमारे पास हो पाता है। अब अगर ये ऐसा हो पाता है तो एक कंडीशन यहाँ पे निकल के आती है, ठीक है सर। एक पॉइंट हमने बोला कि जो ए डी हमने बोल दिया, A D minus B C हमने बोल दिया does not equal to zero होता है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं डिटर्मिनेंट, ठीक है, determinant, determinant of transformation, determinant of transformation, determinant of transformation. दूसरा पॉइंट जो हम नाम दे देते हैं, सपोज कर लो A D minus B C this is equal to one, इसको क्या नाम दे देते हैं। अब ये जो ए होता है इसको बोलते हैं हम लोग कि ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, क्या बोल देते हैं, the transformation, the transformation is said to be, is said to be, said to be normalized, normalized, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड ये हमारे पास होता है। यानी कि जब A D minus B C है एक टाइप का क्या है, अब क्या इसको हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन नहीं बोलते हैं, ये भी हमारा Bilinear transformation होता है, ये भी हमारा Bilinear transformation होता है, लेकिन ये एक स्पेशल टाइप का Bilinear transformation होता है जिसको हम लोग क्या कह सकते हैं, नॉर्मलाइज्ड ट्रांसफॉर्मेशन भी कह सकते हैं, नॉर्मलाइज्ड फॉर्म होता है इसका, ठीक है, जब भी ऐसा आ जाता है। तीसरा पॉइंट आता है कि sir A D minus B C this is equal to zero. मन में प्रश्न उठता है ना कि sir does not equal to zero पे तो बाइलिनियर हमारा हुआ जिसको नाम देते हैं डिटरमिनेंट ऑफ दिस ट्रांसफॉर्मेशन बोल देते हैं, लेकिन A D minus B C अगर इक्वल टू जीरो हो जाएगा तो क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोलते हैं कांस्टेंट, ठीक है। तो अगर अच्छा एक जीरो होने का मतलब हुआ वैनिशिस होना, जीरो होने का मतलब हुआ वैनिशिस होना, ये भी आपको याद रखना है, वैनिशिस होना, ये बोला जाएगा कि A D minus B C is vanishes, vanishes होने का मतलब हुआ इक्वल टू जीरो हो गया। अब इक्वल टू जीरो हो गया तो इसको हम क्या नाम बोलेंगे, तो बोलो सर इसको नाम दे देंगे कांस्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन। अब ये कांस्टेंट कहलाएगा, ठीक है, अब ये बाइलिनियर नहीं कहलाएगा, अब ये कांस्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन बन जाएगा जब ऐसी कंडीशन पे हमारे पास आ जाएगा तब।
अगर ऐसा आ चुका है देन तो अब इनका एक एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे हम फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हमने बोल दिया डब्ल्यू इक्वल टू हमारे पास हो गया, क्या हो गया, मान लो हमने दिया three z plus two upon four z plus three. अब हम तुमसे पूछें तो क्या ये पहले बताओ बाइलिनियर होगा नहीं होगा, तो तुम बोलोगे सर बाइलिनियर तो होगा, कैसे होगा, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा और माइनस टू फोर जा एट हो जाएगा और नाइन में एट जाएगा कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, यानी हमारा ये क्या हो गया बाइलिनियर हो गया, क्योंकि डज नॉट इक्वल टू गया, बाइलिनियर तो है। लेकिन बाइलिनियर होने के बाद जो इसका डिटर्मिनेंट आया है, जो इसका डिटर्मिनेंट आया है वो क्योंकि वन आ चुका है तो वन पे क्या हम बोलते हैं, वन पे हम नॉर्मलाइज भी बोलते हैं, इसका मतलब ये नॉर्मलाइज फॉर्म हो गया। क्या हो गया, नॉर्मलाइज फॉर्म हो गया। इस तरीके से बात कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट हम ये बात कर सकते हैं कि मान लीजिए डब्ल्यू इक्वल टू हमारे पास बन जाए थ्री जेड और वन, और यहाँ पे हम बोल दें वन प्लस आई बोल दें, वन प्लस आई बोल दें, ठीक है, और यहाँ पे आ जाए वन माइनस आई आ जाए और जेड आ जाए और यहाँ पे आ जाए plus two by three, plus two by three हमारे पास ये आ जाए। तो अब इसके बारे में क्या कहानी हमारे पास बनने वाली है, तो इसको सॉल्व करते हैं, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखते हैं। अब टू बाई थ्री और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्या है, बोलो सर टू आ जाएगा, माइनस लगा दो, इनका करेंगे तो क्या आ जाएगा, बोलो सर टू आ जाएगा, टू में टू गया चला गया जीरो। जीरो होने का मतलब हुआ ये हमारा Bilinear transformation है, तो is not, is not bilinear transformation, ये हमारा Bilinear transformation नहीं होगा, ठीक है। ये तो हमें समझ में आ गया, और साथ ही साथ हमें एक पॉइंट समझ में और आ गया कि ये कैसा होगा, तो बोले सर कांस्टेंट हो जाएगा, ये हमारा क्या चलेगा, कांस्टेंट में कांस्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन चला गया, कांस्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन। ये बस कहानी क्लियर हो गई, ठीक है। अगर ये कहानी क्लियर हो गई है तो एक अगला पॉइंट और समझ लेते हैं, डज नॉट इक्वल टू जीरो, तो ये भी डज नॉट इक्वल टू जीरो का ही केस था, तो आई थिंक ये समझ में आ गया होगा। एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं आपको समझाने के लिए, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन ले लिया जो कि क्वेश्चन पूछा भी गया है, कहाँ पे, msc 2003 में क्वेश्चन ये पूछा गया है। चलो बात कर लेते हैं, which of the following, which of the following is bilinear transformation, इनमें से कौन सा Bilinear transformation है, तो कर लेते हैं। टू टू जा फोर हो जाएगा और फोर वन जा फोर हो जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर में फोर गया, आ गया जीरो, मतलब ये नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे बात कर लेते हैं A plus B A minus B, यानी क्या होता है, बोलो sir A square minus B square लगेगा, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर लगेगा, इसलिए हमारे पास क्या होगा, तो बोलो सर हमारे पास ये टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन और आई स्क्वायर बनेगा, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, यानी कुल मिला के प्लस वन हो जाएगा, तो फोर और नाइन कितना होता है थर्टीन, कुल मिला के थर्टीन आ गया, कुल मिला के कितना आ गया थर्टीन आ गया। अब इधर इसी तरह बात कर लेंगे तो आई, आई इंटू आई मतलब आई स्क्वायर बन जाएगा, आई स्क्वायर बन जाएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ माइनस थर्टीन और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और लेकिन आई स्क्वायर की वैल्यू ऑलरेडी माइनस होती है, इसलिए हमारे पास आ जाएगा ऑलरेडी फिर से माइनस आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह में इसको हम क्या नाम दे देते हैं, तो इसको हम नाम देते हैं माइनस का थर्टीन ना दे देते हैं और इक्वल टू आ जाएगा जीरो, इसका मतलब ये भी हमारा नहीं होगा, ठीक है। अगर हम इसकी बात करेंगे, इसको होल्ड रखेंगे, आप तब तक डिसाइड करो इसके बारे में कि ये होगा कि ये होगा, अगर सही है तो ये होगा, नहीं है तो ये होगा, ठीक है।
चलिए इसकी बात कर लेते हैं। तो इधर हमारे पास क्या होगा, बोलो सर हमारे पास one plus I one minus I, मतलब कुल मिला के क्या हो गया, तो बोलो सर हमारे पास टू आ गया, और इधर टू वन जा टू हो गया, टू वन जा टू मतलब हो गया जीरो, जीरो होने मतलब हुआ ये भी हमारे पास क्या होगा, नहीं होगा। तो ये पॉइंट पे हम डिस्कस करें, वैसे एक ही बचा तो ऑप्शन ये पक्का होगा, लेकिन मैं आपको सॉल्व करके बता देता हूँ। इसको मैं लिखूंगा जेड प्लस जीरो लिखूंगा और इधर लिखूंगा मैं जीरो और प्लस वन, तभी हमारे पास आएगा जेड अपान वन के फॉर्म में बनेगा। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो वन माइनस जीरो बनेगा, वन माइनस जीरो होने का मतलब क्या हुआ, कुल मिला के वन आ गया। इसका डिटर्मिनेंट वन आ रहा है, मतलब ये कुल मिला के नॉर्मलाइज फॉर्म में है। और दूसरी चीज़ ये है कि हमारा Bilinear transformation होगा, तो ये Bilinear transformation हमारा होगा। अब आप लोग को ये क्वेश्चन होमवर्क है, ये क्वेश्चन अपने आप से करना, और ये भी क्वेश्चन क्या है, होमवर्क है, ठीक है। ये क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन आप स्क्रीनशॉट ले लें, एक ये क्वेश्चन के स्क्रीनशॉट ले लें, इसको भी आप सॉल्व करके मुझे आप मैसेज कर सकते हैं, या फिर मुझे आप सीधे जो ग्रुप बना है उसमें आप जवाब दे सकते हैं। कोई भी डाउट है तो डिस्कस कर सकते हैं। और ये भी क्वेश्चन आप लोग को सॉल्व करना है, ठीक है। ये दो क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करने के लिए दिया है, ओके डन। चलिए अब हम लोग इस वाले थ्योरम को पढ़ते हैं। अब इस वाले थ्योरम को प्रूव करते हैं। थ्योरम कहता क्या है, ज्योमेट्रिकल इन्वर्जन, यानी इसका हमें इन्वर्जन चेक करना है, ठीक है। ज्योमेट्रिकली वो भी देखना है। क्या कहता है, एवरी Bilinear transformation, कोई भी Bilinear transformation उठाएंगे, every bilinear transformation is the resultant of bilinear transformation with a simple geometrical import. What is geometrically import? इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी Bilinear transformation को can be considered as a combination of the transformation translation. हम कह सकते हैं Bilinear transformation क्या है, कॉम्बिनेशन है किसका, ट्रांसलेशन का है, रोटेशन का है, स्ट्रेचिंग का है एंड इन्वर्जन का है। या इन्वर्जन यहाँ पे टी होना, टी की जगह पे एस होना चाहिए, इन्वर्जन का होता है, ठीक है। और हमें इसको प्रूव भी करना पड़ेगा, मतलब इसको हमें प्रूव करना पड़ेगा। देखो ये क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इनका स्टेटमेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता ही होता है। और अगर आप यूनिवर्सिटी और bsc msc में काम कर रहे हैं तो यानी कि जाहिर सी बात इनका प्रूफ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलो हम इस प्रूफ को आपको करके बताते हैं कि कैसे ये प्रूफ हमारा होगा। प्रूफ देखो कहानी क्या है, कहानी है Bilinear transformation. तो कंसीडर कर लो एक Bilinear transformation. देखो सारा स्टेटमेंट का ही खेल होता है। कंसीडर अ Bilinear transformation, क्या है होगा Bilinear transformation, उसको हम एज्यूम कर लेते हैं वहाँ पर, ठीक है, कि हमारे पास होगा W is equal to क्या होगा हमारे पास, तो A Z plus B upon C Z plus D, ये हमारा Bilinear transformation होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक कंडीशन आपको सिंपली लिखनी ही होती है, वो तो आपके पास होनी ही भी चाहिए। क्या होनी चाहिए कि हमारे पास A D minus B C does not equal to zero, C भी हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब C does not equal to zero, आप ऐसा लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। अब कहानी को समझते हैं। जैसे हमने एक क्वेश्चन नंबर इसको नाम दे दिया फर्स्ट, इसको एक क्वेश्चन नंबर नाम दे दिया हमने फर्स्ट, चलो इसको नाम दे दिया हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब यहाँ से सिचुएशन क्या है उसको समझते हैं।
तो यहाँ सिचुएशन ये है कि हमारे पास W क्या है, तो W हमारे पास है। अब इसमें देखो A कॉमन ले लेंगे, इसमें हम C कॉमन ले लेंगे, तो क्या आ जाएगा बोलो सर, हमारे पास आ जाएगा A अपॉन सी बाहर हो जाएगा, और इंटू में अपने पास क्या बन जाएगा बोलो सर, बन जाएगा Z plus B upon A बन जाएगा, अपॉन इधर बन जाएगा Z plus Z plus D upon A बन जाएगा, D अपॉन ए बन जाएगा। ये बात समझ में आ गया, ठीक है सर। अब उसके बाद हमारे पास क्या बन गया, ए अपॉन सी बन गया, और इंटू में यहाँ पे क्या कर लेंगे अपन, यहाँ पे देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं, अब इसको हम नीचे देखो d प्लस ए है तो हम इसमें d प्लस ए घटा सकते हैं, जोड़ सकते हैं। देखो z और प्लस b अपॉन ए हमारे पास है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, इसको हम लिख सकते हैं d plus d upon A plus कर दिया और b अपॉन ए पहले से था, इसमें माइनस डी अपॉन ए कर दिया। तो हमने क्या किया, d अपॉन ए ऐड और d अपॉन ए सब्ट्रैक्ट कर लिया, ऐसा कर लिया, ठीक है, ताकि जब हम लोग डिनोमिनेटर अलग अलग कर रहे हैं, स्प्लिट करें तो हमारा कैंसिल हो जाए। और जैसे हम डिनोमिनेटर को अलग अलग स्प्लिट कर देंगे तो z plus D upon A इधर भी है और z plus D upon A इधर भी कर लेंगे हम, z plus D upon A इधर भी कर लेंगे। तो जैसे डिनोमिनेटर अलग अलग करेंगे तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, इधर हमारा कैंसिल होकर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो बोलेंगे सर ए अपॉन सी बोल देंगे, ए अपॉन सी बोल देंगे, और इधर मेरे पास क्या हो जाएगा, बचेगा सर हमारे पास one plus B upon A minus D upon A, ये बनेगा, ठीक है। अपॉन अपने पास क्या बन जाएगा, अपने पास बन जाएगा z plus D upon A, ये बन जाएगा, और ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा यहाँ तक, ठीक है। अब इसको हम आगे सॉल्व कर लेते हैं। क्या बना, तो बोलो सर हमारे पास बन गया है W is equal to A upon C बना था इधर, ठीक है, इधर बन गया था वन प्लस, इधर बन गया था B upon A minus D upon C upon Z plus D upon C, ये बन गया था, ठीक है। यहाँ तक कहानी है, सबको समझ में आ गया। इसका मतलब ये, इसको अगर थोड़ा और ब्रेक कर लो, इसको थोड़ा अगर और ब्रेक कर लो तो मेरे पास क्या दिख रहा है बोलो सर, ए अपॉन सी दिख रहा है, ए अपॉन सी दिख रहा है। इसको हम क्या बोल सकते हैं बोलो सर, हम इसको बोल सकते हैं, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, तो one plus one plus cross multiply करो तो हो जाएगा B C minus A D upon A C, ठीक है, ये बन जाएगा, और इंटू में हो जाएगा one upon one upon Z plus D upon C, D upon C, ये मेरे पास बन जाएगा, ठीक है, ऐसा बन गया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे कर सकते ए अपॉन सी कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लो ए अपॉन सी प्लस, अब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ए से हमारा कैंसिल होगा, सी का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा बोलो sir, B C minus A D, ठीक है, अपॉन सी का स्क्वायर हो जाएगा, और इंटू में अपने पास क्या बन जाएगा, तो one upon Z plus D upon C बन जाएगा, Z plus D upon C बन जाएगा, ठीक है, ये मेरे पास हो गया। अब ध्यान से देखने वाली बात है, थोड़ा सा कॉमन सेंस वाली लगाने वाली बात, ये हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है, वन अपॉन में कॉम्प्लेक्स नंबर है, वन अपॉन जेड वाले फॉर्म में है, वन अपॉन जेड के फॉर्म में है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, इन्वर्जन हुआ। वन अपॉन जेड के फॉर्म में तो क्या मतलब हुआ, इन्वर्जन हुआ। तो देखो एक टाइप हमने एक कॉम्प्लेक्स नंबर माना, जेड वन मान लिया हमने, जो कि हमारे पास है Z plus D upon C है, ठीक है, एक हमने कॉम्प्लेक्स नंबर माना। फिर दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर हमारे पास क्या बनेगा, जेड टू नाम दे देंगे, जो कि क्या है, वन अपॉन जेड वन है, वन अपॉन जेड वन है, इन्वर्जन हो गया। इसको क्या बोलते हैं, इसको ट्रांसलेशन बोलते हैं। ये हमारे पास क्या हुआ, ये हमारे पास ट्रांसलेशन हो गया, ये ट्रांसलेशन फॉर्म होता है, पहले लेक्चर में आपको हमने समझाया था, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, इसको इन्वर्जन बोलेंगे, दिस इज कॉल्ड इन्वर्जन, ठीक है। एंड तीसरा फॉर्म हमारे पास क्या होगा उसको समझ लेते हैं, जेड थ्री। जेड थ्री हमारे पास क्या बना, जेड थ्री हमारे पास बन गया, मल्टीप्लाई हो रहा है ना, देखो ध्यान से, B C minus D A upon C square, इसमें मल्टीप्लाई हो रहा है किसमें, जेड टू में। तो ये जेड टू में क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो जेड टू में इसका क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसको हम क्या बोल देंगे, तो ये जेड थ्री नाम दे देंगे। और ये क्या हमारा हो गया, ये क्योंकि एक टाइप का क्या है, ये एक टाइप का Real number बन जाएगा, ठीक है, इसलिए हम लोग इसका नाम दे देंगे क्या, इसको ट्रांसलेशन नाम देंगे। क्या था, मुझे क्या क्या प्रूव करना था, एक इन्वर्जन प्रूव करना था, एक ट्रांसलेशन प्रूव करना था, और एक क्या स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग प्रूव करना था, इसलिए इसको हम स्ट्रेचिंग भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। और मुझे कुछ प्रूव करना था क्या, स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग मतलब होता है मैग्नीफाइड होना, यानी बड़ा होना, यानी वैसी भी बात हो रही है, स्ट्रेचिंग की बात वही मतलब हो रही है। रोटेशन हमें देखना बचेगा बस, कहानी प्रूफ, ठीक है। तो स्ट्रेचिंग हो गया हमारे पास, ये स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ बचा तो हमारे पास तीन फॉर्म तो प्रूफ हो गए, पहला दूसरा तीसरा, तीन फॉर्म हमारे पास ऑलरेडी प्रूफ हो चुके हैं। तो ये चीज़ हमें देख लिया, हमने क्या देखा कि w इक्वल टू हमारे पास कोई था, इस तरह से हमने प्रूव कर लिया। मतलब, मतलब कोई कॉम्प्लेक्स नंबर को उठाओगे, उसमें कॉम्प्लेक्स नंबर हमने उठाया, उसमें अगर हमने z plus d upon c add कर लिया तो बन गया ट्रांसलेशन। क्या बन गया, ट्रांसलेशन बन गया, ठीक है। फिर उसको हमने उल्टा कर दिया, फिर उसको हमने क्या कर दिया, उल्टा कर दिया, उल्टा, ठीक है। तो उल्टा कर देगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, एक मिनट, ट्रांसलेशन हो गया इधर। फिर उसको मैंने क्या कर दिया, उल्टा कर दिया, तो जैसे उल्टा किया वन अपॉन चला गया, one upon z plus d upon c चला गया, तो हमारा क्या बन गया, इन्वर्जन बन गया। दिस इज कॉल्ड इन्वर्जन, यहाँ से हो गया इन्वर्जन, ठीक है। फिर उसमें हमने क्या किया, हमने इससे मल्टीप्लाई कर लिया, हमने इससे क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो जब मल्टीप्लाई कर दिया B C minus D A upon C square से मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें one upon z plus d upon c में मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हमारा क्या बन गया, तो ये हमारा बन गया ट्रांसलेशन, ठीक है। तो जो कि इस फॉर्म में मिल गए, यानी कि जितने भी बाइलिनियर फॉर्म होंगे वो इन तीनों फॉर्म से हमारे गुजरेंगे गुजरेंगे, साफ साफ आपको दिख रहा होगा। यही हमारा प्रूविंग था, यही हमारा इसमें पॉइंट था। इसी तरीके से आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि इसमें कुछ खास नहीं करना था, ठीक है। ध्यान देते हैं तो इसमें क्या बोला था कि हमारे पास सिंपल ज्योमेट्रिकल इंपोर्ट आपको करना है। देखो ज्योमेट्रिकल इंपोर्ट हमारे पास आ गया, ट्रांसलेशन ये भी ज्योमेट्रिकल इंपोर्ट होता है हमारे पास, ठीक है। स्ट्रेचिंग ये भी हमारे पास ज्योमेट्रिकल इंपोर्ट होता है, और साथ साथ रोटेशन, अच्छा रोटेशन भी हमें दिखाना था। रोटेशन में क्या होता है हमारे पास, थीटा की वैल्यू बात करते हैं हम लोग, अगर हम इंटू में वन मान लेते हैं, इंटू वन मानने का मतलब ही हुआ कि हम यहाँ थीटा की बात कर चुके हैं। पाई ले लो, यहाँ पे क्या ले लो, पाई ले लो। तो अगर हम इसको देखें ध्यान से तो स्ट्रेचिंग में हम यहाँ पे ऑलरेडी मान लो कि हमने यहाँ पर उसकी कहानी कर ली है, किसकी कहानी, तो ऑलरेडी हम इसकी कहानी कर चुके हैं, ठीक है बेटा। कैसे हम में दिखाते हैं। अगर हम इनटू में ई की पावर आई पाई बोल दें, आई टू पाई बोल दें, टू पाई आई बोल दें, टू पाई आई बोल दें, तो ये हो चुका। ये हमारे पास क्या हो चुका, ये देखो पॉजिटिव है, इसका रोटेशन भी यहाँ पे हमने अप्लाई कर लिया, रोटेशन भी यहाँ पे इजीली निकल आएगा, कोई दिक्कत नहीं। और क्योंकि कॉस टू पाई का मतलब क्या होता है हमारे पास, ई के पावर टू पाई आई का मतलब होता है वन, तो वन की जगह पे ये अप्लाई कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे रोटेशन भी हमारा हो चुका, रोटेशन भी हम इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका मतलब हमने सारे ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन देख लिए हैं किसके अंदर, एक Bilinear transformation के अंदर ये सब कुछ हमारे पास आ चुका है, ठीक है। I think कहानी भी आपको समझ में आ चुकी होगी, कैसे ये चीज़ प्रूफ की जाती है, कैसे इसको कनेक्ट किया जाता है, ये कहानी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। यही आपको दिखाना था। आप चाहो तो एज ए रिजल्ट तुम यहाँ पे लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो सर, कि हमारे पास अगर कोई, ठीक है, ये बोल सकते हो कि जेड थ्री जो जेड बना था उसको हम जेड थ्री नाम दे देंगे, और इसको अगर हम लिखेंगे तो Z plus D upon C भी तो ऐसा बनेगा, तो इसको भी हम लोग क्या बोल सकते हैं, ट्रांसलेशन हम लोग इजीली कह सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पहला क्या बना हमारे पास, Z one Z two Z three, तो हमारा पहला बना ओमेगा बराबर जेड प्लस अल्फा के फॉर्म में मिला, ठीक है। दूसरा मिला ओमेगा बराबर वन अपॉन जेड के फॉर्म में मिला, और तीसरा क्या मिला, ओमेगा बराबर नहीं सॉरी डब्ल्यू बराबर हमारे पास बीटा जेड के फॉर्म मिला, बीटा जेड के फॉर्म मिल रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग ट्रांसलेशन नाम दे देते हैं, ट्रांसलेशन नाम दे देते हैं। इसका क्या नाम दे देते हैं, इसका हम लोग इन्वर्जन नाम दे देते हैं, ठीक है, इन्वर्जन नाम देते हैं। इसको हम लोग डायलेशन भी नाम दे देते हैं, इसको हम स्ट्रेचिंग भी नाम दे देते हैं, ठीक है। तो चाहे डायलेशन भी नाम दे दो आप, डायलेशन या फिर स्ट्रेचिंग नाम दे दो, आपकी मर्जी। यहाँ तक की कहानी I think समझ में आगे होगी। अब नेक्स्ट थ्योरम में हम लोग चलते हैं। ये भी थ्योरम हमारे पास ज़्यादा ये नहीं खर्च पूछा जाता है ये, लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए हम आपको बता रहे हैं। क्या है, to show that the resultant या रिजल्टेंट बोलो या फिर प्रोडक्ट बोलो of the two bilinear transformation is also bilinear transformation, यानी कि जब भी हमारे पास कोई दो ट्रांसफॉर्मेशन होंगी उनका मैं प्रोडक्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, रिजल्ट में भी एक Bilinear transformation मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, स्टेटमेंट के थ्रू मुझे एज्यूम करना पड़ेगा। चलो प्रूव कर लेते हैं, प्रूव कर लेते हैं। तो ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं बचा है, इजी वे में प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें क्या कर लें, कंसीडर कर लें, consider two bilinear transformation, transformation, ठीक है। Bilinear transformation हमने एज्यूम कर लिया, ओके। तो Bilinear transformation एज्यूम किया, क्या एज्यूम कर लिया, डब्ल्यू इक्वल टू एज्यूम कर लिया हमने, A Z plus B upon C Z plus D, where A D minus B C does not equal to zero, और एक हमने एज्यूम कर लिया जाई इक्वल टू, एक हमने एज्यूम कर लिया जाई इक्वल टू, क्या एज्यूम कर लिया, तो यहाँ पे हो जाएगा sir A one W plus A one W plus B upon B one बोलो ना, B one upon C one W और प्लस डी। ये भी तो क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, इसको एज्यूम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमने एज्यूम कर लिया है और ये हमारे पास क्या हो जाएगा कि A one D one, A one D one minus B one C one does not equal to zero, ये हमने एज्यूम कर लिया, ठीक है, ऐसा हो गया। अगर ऐसा हो चुका है तो फिर अपने पास कहानी क्या बनेगी, अब यहाँ से कहानी समझ लेते हैं। नाउ अब ये जो W की वैल्यू है उसको उठा के इसके अंदर रख देंगे। अब W की वैल्यू उठा के इसके अंदर रख देंगे, यही तो हमारे पास होता है प्रोडक्ट के फॉर्म में, मतलब कि मतलब कि आप transformation T one of T two निकाल रहे हो, कुल मिला के बात ये समझ सकते हो। तो टी वन के अंदर टी टू उठा के रखना होता है, यानी कि जो जेड के फॉर्म में होता है उसको उठा के रखना होता है, तो जो कुल मिला के यही हमें मानना था, ठीक है, ताकि हम इसमें आराम से रख सकें। तो ये हमें प्रूव करना है, टी वन ऑफ टी टू हमें प्रूव करना है, तो ये होगा नहीं होगा ट्रांसफॉर्मेशन, तो यही मुझे दिखाना है यहाँ पर। तो इसी में हम रख लेते हैं, क्या रख लेते हैं, तो जाई इक्वल टू हमारे पास क्या होता है, इसको हमें एक ट्रांसफॉर्मेशन शो करना है इसको अप्लाई करके। तो देखते हैं क्या होगा, ए वन डब्ल्यू अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो A Z plus B upon, इसको इस पेज में अप्लाई करके अगले पेज में अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो कहानी आई थिंक यहाँ तक समझ में आ ही गई होगी, अगले पेज में इसको अप्लाई कर लेते हैं। तो क्या बनेगा, तो बन जाएगा xi is equal to A Z की वैल्यू क्या रखेंगे, A Z plus B upon C Z plus D, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ए वन हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारे पास क्या था, प्लस बी वन था अपॉन, फिर इधर हमारे पास क्या था, सी वन था, इधर क्या हो जाएगा A Z plus B, A Z plus B upon C Z plus D था, ठीक है। और इंटू में अपने पास क्या है, इंटू में अपने पास सॉरी प्लस में अपने पास क्या हो जाएगा, प्लस में अपने पास डी वन हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब देखो हम क्या करेंगे, सिंपली इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, बोलो सर हमारे पास ए वन ए जेड और plus A one B, A one B इसका मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। और इसका भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा प्लस, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो बोलो सर बी वन सी और plus B one D upon, upon में भी यही आएगा, इसके भी अपॉन में वही आएगा, तो लास्ट में क्या हो जाएगा, दोनों कैंसिल हो जाएगा, इसलिए इसको हम सीधे ना लिख के सीधे लिखते हैं, ठीक है। तो इसमें मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, बोलो sir C one A Z और प्लस सी वन बी और प्लस यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास डी वन सी जेड और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा डी इंटू डी वन हो जाएगा, ये हमारे पास बन गया, ठीक है। अब डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर हमारे पास क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं है। अब हमें इसको फैक्टराइजेशन करना है, बिकॉज वाई, क्योंकि बिना फैक्टराइजेशन के मामला सेटल नहीं होगा। तो इसको हमें क्या कर लेना है, फैक्टराइजेशन नाम दे देना है, ठीक है। तो इसको हम देंगे जेड वाले एक साइड कर लेते हैं। अब जेड वाले एक साइड मतलब यही अपने पास है, तो बोलेंगे सर क्या बन जाएगा अपने पास, बी वन जेड होना चाहिए था ना यहाँ पे, बी वन सी जेड, यहाँ पे जेड नहीं लिखा मैंने, ठीक है। और यहाँ पे क्या है D one, D one C Z, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में कॉमन है हमारे पास जेड, तो जेड हम ले लेंगे, कॉमन ले लिए, तो बचा क्या हमारे पास, तो बचा हमारे पास sir A one A two ये ए वन नहीं होगा ना, ए वन ए है, ए वन ए, ठीक है, और इसमें क्या है बी वन सी, तो B one C plus B one C ये बन गया। उसके बाद बन गया प्लस, तो प्लस लगा लेंगे। अब इन दोनों में ले लेते हैं, इन दोनों में ले लेते हैं, क्या बनेगा इधर, तो बोलो हमारे पास बन जाएगा ए वन बी प्लस ये हो जाएगा बी वन डी, ये बन गया अपॉन, अपॉन नाम दे दे देंगे, ठीक। इसमें जेड कॉमन ले लेंगे, अगर इसमें जेड कॉमन ले लेंगे तो क्या बन जाएगा, तो बोलो सर सी वन जेड कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे अपने पास बन जाएगा <clears throat> जेड कॉमन ले लेंगे तो बन जाएगा क्या, सी वन ए और प्लस डी वन सी, ठीक है, और प्लस इन दोनों में हमारे पास कॉमन लेने की जरूरत ही नहीं, तो सीधे लिख देंगे तो क्या लिख देंगे, तो सी वन बी हो जाएगा और प्लस डी डी वन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कहानी समझ में आ गई होगी I think. अब यहाँ पे क्या करना है, इसको नाम देती है हमने, एक नया नाम दे दिया, इसको नाम दे दिया कैपिटल ए, इसको नाम दे दिया हमने कैपिटल बी, इसको नाम दे दिया मैंने कैपिटल सी, इसको नाम दे दिया मैंने कैपिटल डी। तो यहाँ पे एक नया फॉर्म हो जाएगा, क्या हो जाएगा, A Z plus B upon C Z plus D. अगर ये Bilinear transformation है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो A D minus B C does not equal to zero होना चाहिए। क्या होना चाहिए, A D minus B C does not equal to zero होना चाहिए। तो हमें ये प्रूव करना है। अब नाउ हमें क्या चेक करना है अब कि A A D minus B C does not equal to zero, हमें ये प्रूव करना है। अगर हमें प्रूव कर देते हैं तो ये बाइलिनियर हमारा आराम से कहलाएगा। तो इसको प्रूव कैसे करेंगे सर, उसकी कहानी समझते हैं। ए की वैल्यू हमने क्या एज्यूम किया, ये इसका और डी हमने ये इसका मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इसका क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या बनेगा, तो इधर हो जाएगा ये सी वन है अपने पास, ठीक है। इसका मल्टीप्लाई करना क्या बन जाएगा, A one A plus B one C, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा C one B plus D one D one D, है ना, ये बन जाएगा। और फिर माइनस लगा देना अपन, माइनस लगाने के बाद फिर इधर मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब इसका मल्टीप्लाई इसका इसका साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या बनेगा, तो इसका है C one A, C one A plus D one C, इसका मल्टीप्लाई कर लेंगे किसके साथ, तो बोलेंगे सर अपने पास A one B, A one B, ठीक है, और प्लस बी वन डी, इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे, पूरा एकदम एक्सप्लेन कर लेंगे मल्टीप्लाई करके, तो क्या बन जाएगा अपने पास ए वन ए, ठीक है, D one D plus B one B into C one C, ठीक है, ये बन जाएगा पहला स्टेप में। पहले स्टेप में मैंने ये एस से मल्टीप्लाई कर लिया पूरा। अब उसके बाद आगे देखो, ठीक है, तो आगे देख लेते हैं, तो आगे क्या बनेगा, तो बोलो कि सर आगे नोट कर लो कॉपी में तो इजी हो जाएगा आपके लिए भी, ठीक है। Minus B one C one multiply कर लेना आप, ठीक है, और A D minus A one D one B C, ऐसे पूरा मल्टीप्लाई कर लो। तो मल्टीप्लाई करके काट पीट करोगे ये बन जाएगा। उसके बाद हम कॉमन नंबर ले लेंगे, अगर हम कॉमन नंबर ले लेंगे तो क्या बनेगा, तो बोलो सर हमारे पास बन जाएगा, फैक्टराइजेशन कर लो तो sir A one D one minus B one C one B one C one बन जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद बन जाएगा A D minus B C, ये बन जाएगा। अब ध्यान से देखोगे तो ये भी does not equal to zero, ये भी does not equal to zero, और दोनों ही नॉन जीरो हैं, तो इसका मतलब इनका प्रोडक्ट भी क्या हो जाएगा, नॉन जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ हमने सिद्ध कर लिया है कि A D minus B C does not equal to zero. तो सिंपली हमें क्या करना था, ये तो बहुत ही आसान है, बस आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन पे फोकस करना है, बेहद आसान है, आप लोग आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो जाई हमारे पास क्या होगा, जो जाई इक्वल टू हमारे पास ए जेड और plus B upon C Z और प्लस बी हमारे पास है, सॉरी प्लस डी हमारे पास है, वो क्या है, is a bilinear, bilinear transformation, transformation. तो इजीली इसको हम Bilinear transformation आराम से कह सकते हैं, बिकॉज ये कंडीशन हमारा होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो ये थ्योरम हमारा कह रहा था, इस थ्योरम को हमने इजीली प्रूव कर लिया है। और क्योंकि अब ये, क्योंकि हमारे पास अगर हम ग्रुप की बात करें तो इसको ग्रुप पे प्रूव कर सकते हैं, ये ग्रुप भी हमारे पास होगा। अब बेलियन होगा या नहीं होगा ये भी आप आराम से प्रूव कर सकते हो। इसी तरीके से आपको थोड़ा सेंस लगाना है और आराम से आप प्रूव कर पाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अब हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा critical points पर। critical points क्या होता है हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। क्रिटिकल, देखो नाम से पता चल रहा है क्रिटिकल, जैसे क्रिटिकल सिचुएशन के मरते मरते बचे, मतलब क्रिटिकल सिचुएशन हमारे लिए थी। क्रिटिकल एंगल याद करो कि थोड़ा नीचे आएँगे तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा, ऊपर गए तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा, तो एक क्रिटिकल एंगल हमने वहाँ पढ़ा था साइंस में। वैसे ही वैसे यहाँ पे critical points होते हैं, मतलब ऐसे पॉइंट जो मैं रख दूँ, अगर मैं उनको रख दूँ तो वो हमारा Bilinear transformation बन ही नहीं पाएगा, बन ही नहीं पाएगा। तो वैसे पॉइंट कहलाते हैं क्या, critical points कहलाते हैं। तो उनकी बात हम करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखते हैं critical points हमारे पास क्या होते हैं, डिटेल में लेक्चर देखते हैं। ओके, critical points में क्या लेते हैं, पहले हमने कंसीडर कर लेते हैं हमेशा की तरह, consider the bilinear, bilinear transformation, bilinear transformation W is equal to T Z, ठीक है, is equal to A Z plus B upon C Z plus D, ये हमने एज्यूम कर लिया, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया। अब इसके बाद हम देखते हैं, अब इसको हम सॉल्व करते हैं। आप ध्यान देना critical points को सॉल्व किया जाता है जेड के लिए सॉल्व किया जाता है, तो इसको हम जेड के लिए सॉल्व करते हैं। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो आप, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, तो बोलो सर ओमेगा बन जाएगा, ओमेगा सी जेड बन जाएगा और प्लस हो जाएगा हमारे पास ओमेगा डी हो जाएगा, बराबर हमारे पास हो जाएगा क्या, इसको हम बोल सकते हैं ए जेड और प्लस डी। अब उसके बाद क्या करेंगे अपन, डिनोमिनेटर वन मान के मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। अब जेड को एक साइड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास ओमेगा जेड बन गया और ये हमारे पास ओमेगा जेड डब्लू ही बोलता हूँ मैं, ठीक है, डब्लू डी, ये हमारे पास डब्लू डी बन गया। अब मैं क्या करूँगा, जेड को एक साइड कर लूँगा तो जेड को एक साइड कर दूंगा यहाँ पर, और इसको एक साइड कर लूँगा तो यहाँ से क्या बन जाएगा, तो यहाँ से बन गया अपने पास जेड एक साइड कर लेता हूँ, ठीक है। तो डब्ल्यू सी जेड और माइनस हो जाएगा ए जेड हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू हमारे पास हो जाएगा बी माइनस ओमेगा हमारे पास हो जाएगा डी, और ये बन जाएगा, इसमें कॉमन ले लेंगे जेड तो हमारे पास आ जाएगा ओमेगा सी माइनस ए आ जाएगा, this is equal to B minus omega D हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। यहाँ से मान ले लेंगे जेड इक्वल टू, तो क्या बन जाएगा B minus omega D upon omega C minus A, omega C minus A बन जाएगा, ये बन जाएगा, ठीक है। आई थिंक यहाँ तक समझ में आ गया होगा, मैंने थोड़ा खींच के बता दिया है, यहाँ तक तो इजीली आप लोग कर भी लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब जेड के, क्योंकि मैं इसको बात करूँ तो इसको मैं टी इनवर्स डब्लू भी बोल सकता हूँ, टी इनवर्स डब्लू, तो ये इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा B minus W D upon W C minus A, W C minus A, ये हमारे पास बन गया। अब थोड़ी सी जानकारी और दे देता हूँ आप लोग को, एक पेज ऐड कर लूँ जल्दी से, ठीक है, थोड़ी सी जानकारी और इसमें ले लूँ। जैसे कि हमारे पास ये बन गया, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं T inverse W this is equal to, ये जेड है हमारे पास, this is equal to Z equal to, हमारे पास फॉर्म क्या मिला B minus W D upon upon हमारे पास मिल गया W C minus A, W C minus A, ठीक है, ये बन चुका है। तो ध्यान से आपने देखा, आपने देखा कि हमारे पास डब्ल्यू इक्वल टू क्या था, हमारे पास डब्ल्यू इक्वल टू था A Z plus B upon C Z plus D. अगर यहाँ पे जेड इक्वल टू, अगर यहाँ पे जेड इक्वल टू क्या हो जाए, जेड इक्वल टू हमारे पास हो जाए माइनस का डी अपॉन सी, जहाँ पे C does not equal to zero लोगे आप, है ना, तो हमारे पास ये डिफाइन नहीं होगा। इसका मतलब ये जेड के हर एक पॉइंट के लिए, जिसका मतलब जेड के हर एक पॉइंट के लिए ये डब्ल्यू को मेरा पॉइंट मिलेगा, लेकिन जेड के इस पॉइंट को छोड़कर, तो जेड के इस केवल इस पॉइंट को छोड़कर ये डब्ल्यू प्लेन हमारा यूनिकली एक्सप्रेस्ड हो रहा है, ठीक है। और अगर मैं टी इनवर्स की बात करूं, टी इनवर्स में अगर बात करूं तो अगर डब्ल्यू की बात कर रहा हूं यहाँ पर, डब्ल्यू हमारा किसके अलावा, तो बोलो सर हमारे पास ए अपॉन सी के अलावा, डब्ल्यू बराबर ए अपॉन सी के अलावा यहाँ पर अगर कोई भी पॉइंट रखा जाए तो यूनिकली एक्सप्रेस्ड होगा ये भी, क्योंकि हमें पता है कि आप जेड से डब्ल्यू जाओ चाहे डब्ल्यू से जेड जाओ, यानी डब्ल्यू प्लेन से चाहे जेड प्लेन से जाओ और चाहे जेड प्लेन से डब्ल्यू प्लेन जाओ, वो यूनिकली एक्सप्रेस्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट छूट रहे हैं हमारे पास, एक तो छूट रहा है ये पॉइंट, एक छूट रहा है हमारे पास ये पॉइंट, ठीक है। तो दोनों पॉइंट हमारे पास छूट रहे हैं क्योंकि इन दोनों पॉइंट पर, और एक पॉइंट हमारे पास ऑलरेडी डिफाइन होता है जेड इक्वल टू इन्फिनिटी, ठीक है, और इसमें भी डब्ल्यू इक्वल टू इन्फिनिटी। तो इसका मतलब ये जो पॉइंट्स होते हैं ना, ये जो पॉइंट्स होते हैं, यही पॉइंट्स हमारे क्या कहलाते हैं, यही पॉइंट्स हमारे कहलाते हैं critical points, क्योंकि इन पॉइंट पर हमारा जो ये होगा ना, ये कन्फॉर्मल डिफाइन नहीं हो पाएगा, ये कन्फॉर्मल बोल सकते हो होल्ड नहीं हो पा रहा है, कन्फॉर्मल प्रॉपर्टी होल्ड नहीं हो पाएगी, इसलिए इन पॉइंट्स को हम कह देते हैं critical points. क्या कह देते हैं, critical point. अब ऐसे समझाने के लिए मैं आपको एक बार और कर सकता हूँ, इसका मैं डेरिवेटिव कर लेता हूँ विद रिस्पेक्ट टू जेड, तो D W upon D Z अगर मेरे पास हो जाएगा तो क्या बनेगा, बोलो सर हमारा न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर लगेगा। तो पहले डिनोमिनेटर को छोड़ दीजिए, सी जेड प्लस डी को छोड़ दीजिए, ठीक है, न्यूमरेटर के डेरिवेटिव कर लेंगे तो यानी बन जाएगा ए, फिर उसके बाद क्या बनेगा माइनस, फिर क्या करेंगे न्यूमरेटर को छोड़ दीजिए यानी ए जेड प्लस बी को छोड़ लेंगे और इसका डेरिवेटिव कर लेंगे तो बोलो सर बन जाएगा हमारे पास सी, ठीक है, अपॉन डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर बन जाएगा, that is called सी जेड और प्लस डी का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो सी ए जेड हो जाएगा, यहाँ से ए से मल्टीप्लाई करेंगे सी ए जेड हो जाएगा, तो ये दोनों हमारे क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, इधर बनेगा ए डी, इधर बनेगा बी सी, तो हो जाएगा A D minus B C upon बन जाएगा इधर सी जेड और प्लस डी का होल स्क्वायर। critical point निकालने का तरीका एक और होता है ना कि डेरिवेटिव करके बराबर जीरो उसको critical point कहते हैं, ठीक है। तो जिस पॉइंट पे हमारा डेरिवेटिव जीरो होता हो वो हमारा क्या बन जाता है, critical point बन जाता है। तो यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हो कि this is equal to zero, ठीक है, this is equal to zero when when हमारे पास क्या हो सकता है कि ए, ये तो जीरो हमारे पास होता नहीं है, ठीक है, ये जीरो हमारे पास होता नहीं है। ये जीरो कब हो सकता है, जेड इक्वल टू जब हमारे पास इन्फिनिटी होता हो, जेड इक्वल टू क्या होता हो हमारा इन्फिनिटी होता हो, तो हमारे पास ये जीरो मिल सकता है, ठीक है, एक पॉइंट पर। और दूसरे पॉइंट पर हमारा क्या होगा, तो इस पर हम डिफाइन कर लेते हैं, आपको थोड़ा डिफाइन कर लेते हैं। क्या डिफाइन कर लेते हैं कि हमारे पास दो टाइप की वैल्यू देगा। क्या वैल्यू देगा दो टाइप की, पहला टाइप की देगा कि if z equal to minus d upon c रखेंगे तो हमारे पास इन्फिनिटी दे देगा, ठीक है। और ये जीरो कब देगा, if if z equal to जब हम इन्फिनिटी रख देंगे तो मेरे पास क्या दे देगा, जीरो दे देगा। आपने देखा इन्फिनिटी रखोगे हमारे पास इन्फिनिटी मतलब जीरो, क्योंकि ऊपर वाला जीरो होता नहीं है ट्रांसफॉर्मेशन में, ऑलरेडी हम डिफाइन कर चुके हैं, तो इसका मतलब ये तभी हो सकता है जब हमने ये रखा। अब यहाँ से कहानी क्या समझ में आती है सर, यहाँ से कहानी हमें ये समझ में आती है कि ये दोनों पॉइंट ही हमारे पास एक्सेप्शनल पॉइंट हुए, ठीक है, यही दोनों पॉइंट ऐसे हुए, द पॉइंट्स द पॉइंट्स कौन कौन से पॉइंट्स, पहला हमारा पॉइंट क्या है, z equal to minus d upon c, minus d upon c, और दूसरा पॉइंट हमारे पास क्या है, दूसरा पॉइंट हमारे पास है z equal to infinity, और इन्हीं पॉइंट को क्या बोलते हैं, is called is called critical points, critical points, because why, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा, where the conformal property is not hold, where the conformal property does not hold या does not exist, ये भी आप बोल सकते हो। जहां से कन्फॉर्मल प्रॉपर्टी एग्जिस्ट नहीं होती है उन पॉइंट को ही कहते हैं critical point कहते हैं, उन पॉइंट को कहते हैं critical point. आपके दो होंगे, एक होगा z equal to minus d upon c होगा, एक होगा z equal to infinity, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट क्या कहलाते हैं, critical point कहलाते हैं। होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा। अगर आपको समझ में आ चुका है तो इसी सीरीज में हमारे पास एक क्वेश्चन आ रहा है जिसमें हमें बताना है, ठीक है। फार्मूला याद रखो कि माइनस डी अपॉन सी बोलो या इन्फिनिटी बोलो, माइनस डी अपॉन सी बोलो या इन्फिनिटी बोलो। तो यहाँ पे देखो डी की वैल्यू कितनी है, बोलो सर डेल है, और सी की वैल्यू कितनी है, बोलो सर गामा है, तो क्या बन जाएगा, माइनस डेल अपॉन गामा बन जाएगा या फिर इन्फिनिटी बन जाएगा। This is called answer. ये पूछा गया कानपुर msc 2004 में क्वेश्चन ने पूछा गया है। तो आई थिंक सबको समझ में आ गया critical point कैसे निकालते हैं किसी भी Bilinear transformation के लिए, इजीली आप निकाल सकते हो critical point, ठीक है। तो क्लियर था, आसान था, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं किधर, फिक्स्ड पॉइंट्स बोलो या फिर इनवेरिएंट पॉइंट भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिक्स पॉइंट को डिफाइन कैसे करते हैं, तो फिक्स पॉइंट क्या होता है, z equal to f z, जो हमारे z की वैल्यू देता है उसे हम फिक्स पॉइंट कहते हैं। वही हमारा क्या होता है, फिक्स पॉइंट कहलाता है, फिक्स्ड पॉइंट कहलाता है। फिक्स पॉइंट का सही दूसरा मतलब ये हो सकता है कि the points द पॉइंट्स, ठीक है, which which coincide which coincide with with their their transformation transformation are called fixed point fixed points या फिर इनवेरिएंट पॉइंट्स या फिर इनवेरिएंट पॉइंट। ठीक है, इस तरीके से हम लोग निकालते हैं। निकालते कैसे हैं, सिंपली आप इतना याद रखो, z equal to f z रखने पर जो z के पॉइंट आ जाते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं फिक्स्ड पॉइंट बोलते हैं। ठीक है, अगर हम आपको बोलें सिंपली एग्जाम्पल लेकर बात करें तो हमारे पास कोई ट्रांसफॉर्मेशन किस फॉर्म में होता है, बोलो सर w इक्वल टू हमारे पास होता है a z plus b upon c z plus d होता है। ठीक है, तो यहाँ पे w बराबर क्या ले लेते हैं सर, z ले लेते हैं। W बराबर z ले लेंगे तो क्या बनेगा सर, तो बोलो सर हमारे पास बन जाएगा a z plus b upon c z plus d. Cross multiply कर लो बेटा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो ये बन जाएगा c z square plus z d बराबर बराबर यहाँ पे बन जाएगा कितना, तो यहाँ बन जाएगा अपने पास ए जेड प्लस डी, क्योंकि डिनोमिनेटर वन मान लो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। देखो पहले हमने मोबियस ही किया, इसलिए इसको mobius transformation भी बोला जाता है। हमने पहले बता दिया था हर जगह आपको मोबियस ही करना होता है पहला स्टेप में। ठीक है, तो इसीलिए हमारे पास इसको mobius transformation भी बोला गया था। तो इसे यहाँ पे हमारे पास हो गया। अब इसको बाद हम क्या कर लें, इसको हम कॉमन एक तरफ ले लें तो सी जेड स्क्वायर और प्लस इसमें ले लेंगे जेड कॉमन, तो हो जाएगा डी माइनस ए और ये हो जाएगा minus d, this is equal to zero. इसमें क्वाड्रेटिक फार्मूला बना लगा देंगे। अब क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा के फिर आगे सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो अब इसमें हम लगा देंगे क्वाड्रेटिक फार्मूला, देखते हैं क्या बनेगा। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाते हैं, तो फार्मूला क्या होता है, b minus b plus minus b and root b square minus four a c upon two a, उसको लगाएंगे अपन तो बन जाएगा माइनस अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो हमारा डी माइनस है तो क्या बन जाएगा, ए माइनस डी बन जाएगा। ठीक है, प्लस माइनस बन जाएगा अंडर रूट, अंडर रूट क्या बन जाएगा, b square four a c upon two a होता है ना, तो बी की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, ए माइनस डी का होल स्क्वायर कर सकते हो आप, तो बोल देंगे सीधे हम ए माइनस डी का whole square plus four a c, a c है ना, ए की वैल्यू सी है यहाँ पर और सी की वैल्यू यहाँ पे डी है, तो रख देंगे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ पे रख सकते हैं simply minus four c d, ये बन जाएगा। ठीक है, और अपान अगर लगा दूं, अपान अगर लगा दूं तो यहाँ पे मेरे पास क्या बन जाएगा, तो यहाँ पे होता है टू ए होता है तो टू सी हो जाएगा, टू सी, तो जेड इक्वल टू हमारे पास ये बन चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे सारा खेल चलेगा एम पर, एम मेरा पॉजिटिव होगा निगेटिव होगा, इस पे भी हम लोग बात करेंगे। जैसे हमारा पहला केस हमने मान लिया, ठीक है, एम और सी पर दो बातें चलेंगी, तो हम केस फर्स्ट मान के चलते हैं। केस फर्स्ट, क्या मान के चलते हैं कि अगर c does not equal to zero हो जाए, c does not equal to zero हो जाए और जो मेरा m है, m वो मेरा, वो भी मेरा कह रहा है, m मेरा यहाँ पर क्या ले लूँ आपका, m भी मेरा जीरो मान लो ले लिया, ठीक है, c does not equal to zero, m मेरा जीरो ले लो। अब अगर मेरा m जीरो, ये जीरो ले लिया मैंने और यहाँ पे c मैंने does not equal to zero ले लिया, तो बना क्या मेरे पास, तो क्या बनेगा बोलो सर, हमारे पास बन जाएगा यहाँ पर प्लस माइनस बनता है तो z इक्वल टू क्या बन जाता है, प्लस माइनस बनता है, तो a minus d plus minus ये बन जाएगा जीरो अपान टू सी, तो इसका मतलब एक प्लस में होगा एक माइनस में होगा, तो अपने पास क्या बन जाएगा बोलो sir, a minus d plus में जीरो यानी टू सी हो जाएगा, एक हो जाएगा ए माइनस डी माइनस को लेकर तो भी हमारे पास यही आएगा। तो टू इनवायरेंट्स मिलेंगे, टू फिक्स पॉइंट मिलेंगे, टू फाइनाइट फिक्स पॉइंट मिलेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ, ठीक है, अब इसमें दोनों सेम आ गया तो इसलिए हम इसको क्या नाम देंगे, तो इसमें बोल देंगे one one fix point, sorry two नहीं होगा वन होगा ना, one fix point, one fixed point होगा, वो भी आपके सामने है। कौन फिक्स पॉइंट होगा, तो A D minus C, A D A minus D upon two C ये बनेगा, ठीक है, केस फर्स्ट में। सेकंड केस में अगर हम बात करें, सेकंड केस में अगर बात करें तो C does not equal to zero ले लो और एम भी मेरा क्या ले लो, does not equal to zero ले लो। अगर ए भी does not equal to zero रखोगे तो कुछ ना कुछ वैल्यू देगा, अब ये भी कुछ ना कुछ वैल्यू देगा, तो उसका मतलब एक प्लस करेंगे एक माइनस करेंगे, तो एक प्लस करेंगे एक माइनस करेंगे, दोनों अलग अलग हमारे पास आएंगे, दोनों अलग अलग आएंगे तो क्या बोलेंगे सर, बोलेंगे तो यहाँ पे टू, इसका मतलब हुआ टू फाइनाइट पॉइंट हुआ। अब इसमें दो फाइनाइट पॉइंट निकल के आएंगे, फाइनाइट फिक्स्ड पॉइंट निकल के आएंगे, finite fixed point, fix point निकल के आएगा, ठीक है। तीसरी स्थिति ले लेते हैं, तीसरी पोजीशन ले लेते हैं। अगर थर्ड पोजीशन की मैं बात करूं, थर्ड पोजीशन में ले लो कि सी हमारे पास अगर जीरो हो जाता है एंड ए माइनस डी हमारे पास क्या बन जाता है, वो भी जीरो बन जाता है, C is equal to zero and A minus D दोनों इक्वल टू हमने क्या ले लिया, जीरो ले लिया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अब ये जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, अब यहाँ ये जीरो हो गया, तो इसका मतलब इसके अपॉन में आएगा, तो जो भी हमारे पास इंफिनिटी को चला जाएगा। इंफिनिटी के जाने का मतलब हुआ तो हम क्या बोलेंगे, तो इसको बोलेंगे only one fix point, fix point जो कि क्या होगा, जो कि होगा इन्फिनिटी, केवल क्या होगा, इन्फिनिटी होगा, ठीक है, क्योंकि वन अपान जीरो के फॉर्म में जो भी लिखे जाते हैं क्या होता है, इन्फिनिटी हो जाते हैं, और इधर कोई फाइनाइट नंबर है तो ज़्यादा कोई मतलब नहीं है, आपका इन्फिनिटी आपका उत्तर आ जाएगा। फोर्थ अगर हम पॉइंट की बात कर लेते हैं, फोर्थ पॉइंट की अगर बात कर लें अगर हम, ठीक है, ठीक है, अगर हमारे पास c equal to zero and a minus d does not equal to zero लिया जाता है तो क्या आएगा, तो इसका मतलब क्या आएगा, इसका मतलब देखो c इक्वल टू जीरो आ गया है और एक हमारा क्या आ गया, a minus does not equal to zero आ गया है, तो इन दिस केस हम लोग क्या कह सकते हैं, वन फाइनाइट होगा, one finite, one finite ठीक है, and and other is other is infinity. तो एक हमारे पास फाइनाइट मिल जाएगा और एक हमारे पास क्या मिल जाएगा, इन्फिनिटी मिल जाएगा। ये चीज़ हमारे पास निकल के आएगी। तो इजीली आपको समझ में आ गया होगा कि फिक्स पॉइंट के हमारे पास कुछ पॉइंट्स होते हैं, वो भी मैंने आपको समझा दिए हैं कि कैसे कैसे किस किस पॉइंट के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो इन्हीं फिक्स पॉइंट पर हमारे पास एक थ्योरम आ जाती है, उसी थ्योरम पर हम लोग पहले प्रूव करेंगे, फिर आपको कुछ क्वेश्चन बता देते हैं। चलो हम पहले आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे देते हैं कि कैसे फिक्स पॉइंट हम लोग निकालते हैं, ठीक है। ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन आ रही होगी ना कि सर फिक्स पॉइंट कैसे निकालते हैं, उस पर हम बेस एक छोटा सा पहले एग्जांपल ले लेते हैं, फिर आपको एक थ्योरम करा देते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल हम लोग सिंपली लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। सिंपल एग्जाम्पल, एकदम सिंपल एग्जाम्पल रखूंगा, हलवा हलवा, ठीक है। जैसे हमने लिख दिया डब्ल्यू इक्वल टू, यहाँ पे ले लिया मैंने जेड प्लस टू। अब W equal to Z plus two ले लिया, थ्री जेड प्लस टू ले लिया, थ्री जेड प्लस टू हमारा फिक्स पॉइंट पता लगाना है, फिक्स पॉइंट पता लगाना है तो क्या रखेंगे, तो नाउ पहले बात बाइलिनियर है या नहीं, तो बाइलिनियर तो बेटा देखते ही पता चला बाइलिनियर तो हमारे पास होगा, ठीक है। अगर बाइलिनियर होगा तो फिर हम क्या सिचुएशन लगाएंगे, तो सिचुएशन अपनी सिंपल सी बात है कि w इक्वल टू क्या रख देना है, z रख देना है, जहाँ w वहाँ z रख दो, z रख देंगे, z बराबर क्या हो जाएगा थ्री जेड और प्लस टू बन जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा two z, two z equal to minus two आ जाएगा, तो z इक्वल टू क्या आ जाएगा, z equal to minus one is a fix point, ठीक है, फिक्स्ड पॉइंट ऐसे निकाल लेंगे। दूसरा एग्जाम्पल ले लो, दूसरा एग्जाम्पल आप ले सकते हो, क्या ले सकते हैं, जैसे हमने ले लिया w इक्वल टू ले लिया three z plus two upon four z और प्लस यहाँ पे ले लिया मैंने थ्री ले लिया, ठीक है, ये भी ले लिया मैंने। तो यहाँ पे अगर हम w इक्वल टू रख दें, w इक्वल टू जेड रख दें, अगर w इक्वल टू जेड रख दें तो क्या बन जाएगा, तो सर जेड रख दिया, this is equal to three z और plus two upon four z और प्लस थ्री, मल्टीप्लाई कर लो क्रॉस, तो जाएगा four z square plus three z हो जाएगा, माइनस थ्री जेड हो जाएगा एंड माइनस टू हो जाएगा, this equal to zero हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो अपने पास आ जाएगा z square equal to one by two आ जाएगा, तो जेड इक्वल टू आ जाएगा plus minus z equal to आ गया plus minus one upon root two, plus minus one upon root two and this is your answer. तो यहाँ पे टू फिक्स पॉइंट आ गए हैं, एक प्लस में आ गया एक माइनस में आ गया। आराम से आप देख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आराम से भी आप देखते हो c does not equal to zero हमारे पास है, और आप देख सकते हो ए माइनस जो हमारे पास क्या था कंडीशन देख लेना जो भी है। तो यहाँ पे दो आपके पास निकल के आए, आप आराम से इसको लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो फिक्स पॉइंट ऐसे निकाल सकते हैं। अब जैसे हम लोग यहाँ पे चलें, यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या होगा, fix points of a bilinear transformation, ठीक है। To prove that in general there are two values of z, यानी कि हमारे पास दो वैल्यूज ऑफ जेड की होंगी। पहला केस हमारे बात कर रहा हूँ, ठीक है, फिर दूसरा केस बात करूंगा, ठीक है। Invariants for the which w equal to z but there is only one if only if a, a minus d और प्लस फोर सी हमारे पास फोर बी सी जो आया हमारे पास वो क्या आ जाए, इक्वल टू जीरो आ जाए। एक पहला केस हमारे पास ये हो गया। दूसरा केस क्या हो रहा है कि if there are distinct invariant points P and Q, ठीक है। The transformation may be put in the form is normal, यानी कि अगर यहाँ पर डिस्टिंक्ट इनवेरिएंट आते हैं, अलग अलग इनवेरिएंट्स आते हैं, तो उसको हम इस फॉर्म में पुट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे तीसरा, and that is there is only one, only one invariant point पे, अगर कोई एक only one point invariant point आ रहा है तो उसको may be in the put form in the form of normal form हमारे पास क्या होगा, one upon W minus P. ये नॉर्मल फॉर्म को याद भी करने पड़ेंगे, इन फ्यूचर हम सीधे भी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, इन फिक्स पॉइंट की सहायता से। और आपको नहीं याद रहेगा तो फिर हम बनाना भी सिखा देंगे आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन याद रहेगा तो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा आपको मज़ा आएगा क्वेश्चन लगाने में, ठीक है। तो इनको हम प्रूव करके दिखाते हैं आपको, और बड़ा मज़ा आएगा इस न्यूमेरिकल में, क्योंकि पूछा भी जाता है कभी कभी, और ये थ्योरम इंपॉर्टेंट भी हमारे लिए है ना, इसलिए हमने इसको लेकर आया हूँ ताकि आपको समझ में बराबर आ जाए, ठीक है। स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, एक पॉइंट और थोड़ा ध्यान देते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे इससे हमने एक चीज़ याद देखा कि बी स्क्वायर इसका माइनस फोर ए सी आया था, तो एक बार इसको हमने हमने आई थिंक माइनस नहीं प्लस लिख दिया था, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास प्लस होना चाहिए, ठीक है। और क्यों प्लस होना चाहिए, क्योंकि जैसे माइनस आया है तो B square minus four A C होता है, तो अप्लाई करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाना चाहिए था, तो मैंने इस चीज़ ध्यान नहीं दिया था, इसको देखा तो मुझे लगा कि यहाँ पे एक बार मुझे क्रॉस चेक करना चाहिए। चलो कोई बात नहीं, आई थिंक सबको समझ में आ गया। अरे ये तो नॉर्मल सी कहानी आ रही है, तो तुम लोग पढ़ ही लोगे, msc कर रहे हो, bsc कर रहे हो, हलवा थोड़ी है, ठीक है, इतना तो आप लोग समझदार हो ही चुके हो, तभी तो bsc msc करने आए हो। चलिए बात कर लेते हैं, अगले पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो हमारे पास क्या है, प्रूफ की बात कर लेता हूँ मैं, प्रूफ की बात कर लेता हूँ, क्या होगा, तो consider consider the bilinear bilinear transformation. ये आपको तो एज्यूम करना ही पड़ेगा क्योंकि इसके बिना हमारी कहानी कहाँ बनेगी। तो W इक्वल टू क्या बनेगा, तो बोलो sir A Z plus B upon C Z plus D, ये बनेगा। अच्छा, यहाँ तक आपको समझ में आ गया, तो आपको पता है W इक्वल टू क्या रखना पड़ता है, जेड रखना पड़ता है, जैसे कि थ्योरम में बोला भी गया एक बार, है ना। तो रख देंगे तो रख देंगे तो क्या हो जाएगा, तो इनवेरिएंट। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा बात कर लेता हूँ, ठीक है। डब्ल्यू इक्वल टू जेड रखो इसमें बेटा, तो क्या बनेगा, तो बोलो सर हमारे पास बन जाएगा Z is equal to A Z plus D और C Z, A Z plus B और सी जेड प्लस डी, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो जेड बराबर हमारे पास अभी क्या आया था, अभी हमने सॉल्व ही किया था, ए माइनस डी आया था, प्लस माइनस आया था, plus minus under root A minus D का whole square, A minus D का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस यहाँ पे हो जाएगा फोर ए सी हो जाएगा, four B C sorry four B C हो जाएगा, अपॉन में अपने पास हो जाएगा, अपॉन में अपने पास हो जाएगा टू सी, ये बनेगा। अच्छा, एक चीज़ हमने हमको लगता है और थोड़ी सी प्रॉब्लम उसमें की थी, डी लिख दिया था, डी नहीं होगा, फोर बी सी होगा, है ना, फोर बी सी, इसको थोड़ा ध्यान देना, बहुत जल्दबाजी मैंने कर दिया था, ये चीज़ मैंने सीधे ऐसे एक्चुअली में लिख दिया था, ध्यान नहीं दिया ज़्यादा, तो फोर बी सी होगा। वैसे इसका ज़्यादा यूज खास हमने नहीं कराया क्योंकि उसको हमने एम नाम दे दिया था, तो ज़्यादा हमारे दिक्कत नहीं हुई थी वहाँ पे, है ना। तो ये हमारे पास होगा, ये हमारे पास बनेगा फोर बी सी। यहाँ तक आई थिंक सबको समझ में आ चुका होगा। अगर यहाँ तक समझ में आ गया, देखो जेड इक्वल टू क्या लिखा मैंने, A Z plus B upon C Z plus D, so implies that Z equal to A D minus C, वही minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A लगाया गया, सिंपली हमारे पास से बन चुका, ठीक है। अब अगर यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई तो हम इसको आगे क्या देख सकते हैं, ध्यान समझना कि कुछ थ्योरम के स्टेटमेंट क्या कह रहा है। थ्योरम के स्टेटमेंट कह रहा है कि A D A minus D का होल स्क्वायर और प्लस फोर बी सी अगर इक्वल टू जीरो ले लेंगे, तो अगर हम ये ले लेते हैं if A D A minus D का whole square plus four B C this is equal to zero, अगर इक्वल टू जीरो रख देते हैं तो मतलब जाहिर सी बात है जेड इक्वल टू क्या बन जाएगा, देन जेड इक्वल टू हमारे पास बन जाएगा A minus D plus minus बनेगा लेकिन उससे कोई मतलब नहीं, टू सी, तो single one one fix point आ गया, फिक्स्ड वन फिक्स पॉइंट आया, ठीक है। तो ये हमारे पास वन फिक्स पॉइंट आ चुका है। अब उसके बाद हमारे पास क्या होगा, तो क्वेश्चन कह भी रहा है कि there is only one fix point if, अगर ये हमारे पास इक्वल टू जीरो होता है तो ओनली वन फिक्स पॉइंट आता है, ये बात हमें समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट की तरफ चलते हैं, क्या कहानी हमारी कह रही है। तो देखो ये बात हमने प्रूव भी कर लिया, देखो आराम से हमने प्रूव कर लिया कि इसका मतलब होता है वन फिक्स पॉइंट होता है। अब सेकंड प्रूव करने के बाद कर लेता हूँ। सेकंड प्रूफ में क्या था कि अगर हमारे पास दो फिक्स पॉइंट हो जाए, क्या बोल रहा है, सपोज कर लो कि दो फिक्स पॉइंट आ जाए, सपोज ये पहला फिक्स पॉइंट मान लिया हमने P एंड दूसरा फिक्स पॉइंट हमने मान लिया Q, P एंड Q, ठीक है, आर डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट, ठीक है, और डिस्टिंक्ट इनवेरिएंट हमारे पास, डिस्टिंक्ट इनवेरिएंट बोलो या फिर फिक्स पॉइंट बोलो, फिक्स्ड पॉइंट्स बोलो ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। अब स्टेटमेंट क्या कह रहा है, स्टेटमेंट कह रहा है कि आप सपोज कर लीजिए, यहाँ पर आप अपने आप से सपोज कर लीजिए क्या कि हमारे पास P एंड Q दो हमारे पास डिस्टिंक्ट इनवेरिएंट हमारे पास पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो हमारे पास नॉर्मल फॉर्म इस टाइप पे होगा, हमें ये बात प्रूव करने के लिए बोल रहा है। चलो कोई बात नहीं, तो हमने एज्यूम कर लिया यहाँ पर दो हमारे पास होगा तो ट्रांसफॉर्मेशन हमारे पास क्या हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है कि वो जो कंडीशन होगा जो हमारे पास बनती है कंडीशन क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद, उसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। तो आप सिंपली क्या लिख सकते हो, जो W इक्वल टू हमारे पास क्या था, A Z plus A Z plus B upon C Z plus D ऐसा बना था। इसको क्रॉस डब्ल्यू इक्वल टू क्या रखा है, जेड रखेंगे, जेड रखेंगे तो क्या बनेगा, तो बोलो सर सी जेड स्क्वायर बन जाएगा, सी जेड स्क्वायर बन जाएगा, माइनस का बन जाएगा ए माइनस डी बन जाएगा, ठीक है, और इंटू जेड बन जाएगा और माइनस का बन जाएगा बी बन जाएगा, this is equal to zero, ये हमारा बन जाएगा। डन। अगर ये बन जाएगा तो फिर हमारे पास सर क्या दे-, देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे थोड़ा कॉमन सेंस वाली बात है, क्योंकि ये इसके फिक्स पॉइंट है। फिक्स पॉइंट मतलब क्या हुआ, जेड की वैल्यूज़ हैं, जेड की वैल्यूज़ होने का मतलब क्या हुआ, ये इसको सेटिस्फाइड करेगा, तो ये इसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। तो सेटिस्फाइड करने का मतलब हुआ देयरफॉर, ये इसको सेटिस्फाइड करने का मतलब ये हुआ, हम जहाँ जेड वहाँ पे पी रख सकते हैं वहाँ पे क्यू रख सकते हैं, तो बोलेंगे sir P C P square minus A minus D, क्योंकि ये फिक्स पॉइंट होने का मतलब क्या है, इसका सोल्यूशन ही तो है, तो इसका मतलब जाहिर सी बात है अगर सोल्यूशन है तो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। तो हम यहाँ पे रख देंगे इसकी वैल्यू, क्या दिक्कत है, तो यहाँ पे पी हो जाएगा माइनस का बी हो जाएगा, this is equal to zero हो जाएगा। और अगर मैं दूसरे पॉइंट पे रख देता हूँ तो सी क्यू स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का हमारे पास हो जाएगा A minus D into Q हो जाएगा, माइनस हमारे पास क्या हो जाएगा बी इक्वल टू हमारे पास क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। ये बन गया। अगर हमारे पास ये बन चुका है तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे, तो यहाँ से क्या बनेगा, तो थोड़ा कॉमन सेंस लगा लेते हैं। नाउ इसको और थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या बन जाएगा, सी पी स्क्वायर बन जाएगा, सी पी स्क्वायर बन जाएगा, और इसको मल्टीप्लाई कर लो तो यहाँ से क्या बन जाएगा, माइनस ए पी बन जाएगा, दिस इज इक्वल टू कर लेते हैं बी, और माइनस के यहाँ पे क्या कर लेते हैं, माइनस को उधर जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा तो क्या बन जाएगा पी डी। हमने क्या किया, इसका पी से मल्टीप्लाई करके इधर ट्रांसफर कर दिया, और इसमें भी ऐसे कर लेंगे तो हो जाएगा सर सी क्यू स्क्वायर हो जाएगा, सी क्यू स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास माइनस का ए क्यू हो जाएगा, और बराबर हमारे पास बन जाएगा बी, ये हमारे पास माइनस का क्या बन जाएगा, क्यू डी बन जाएगा, ठीक है। इतना बन गया, यहाँ तक सबको समझ में आ गया। नाउ अब मुझे नॉर्मल फॉर्म अपना देखना है। नॉर्मल फॉर्म को ध्यान से देखो तो W minus P upon W minus Q है, तो इसको उठा लेते हैं। तो अब यहाँ से थोड़ी कहानी को ट्विस्ट करते हैं, तो कि नाउ हम लोग क्या उठा लेंगे, W minus P upon W minus Q उठा लेंगे, तो क्या बनेगा, तो W माइनस पी, ठीक है, W माइनस पी, तो W की वैल्यू उठा के रख दो। W की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, बोलो सर W की वैल्यू हमारे पास ये हमारे पास W रखा था, W इक्वल टू क्या होता है, बोलो sir A Z plus B upon C Z plus D था, और माइनस पी ले लिया हमने, अपॉन अपॉन ले लिया। फिर इधर W की वैल्यू रख देंगे, क्या रख देंगे, ए जेड प्लस बी, ठीक है, अपॉन सी जेड और प्लस डी, ये रख देंगे, ये रख देंगे, और यहाँ पे रख देंगे माइनस क्यू रख देंगे, ठीक है। दिस इज इक्वल टू, अब यहाँ से क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, बोलो सर हमारे पास बन जाएगा A Z plus B, cross multiply करो तो ये बन जाएगा ब्रैकेट में, और माइनस का पी से मल्टीप्लाई कर लो तो क्या हो जाएगा, माइनस पी सी जेड और माइनस का पी डी बन गया, ठीक है, अपॉन अपॉन यहाँ पे क्या बन जाएगा, तो बोलो सर हमारे पास बन जाएगा ए जेड प्लस बी ये बन जाएगा, और माइनस क्या बन जाएगा, माइनस बन जाएगा सी क्यू जेड और हमारे पास बन जाएगा माइनस क्यू डी, ये बन जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आई थिंक सभी को कहानी भी क्लियर हो गया होगा ऐसा क्यों किया मैंने। अब थोड़ा सा आगे हम प्रूव कर लेते हैं, थोड़ी सी आगे कहानी को बढ़ा लेते हैं। तो यहाँ से कहानी को हम ट्विस्ट और आगे लाते हैं, तो क्या बनेगा सर, तो मेरे पास बन जाएगा W minus P upon W minus Q, this is equal to, this is equal to, यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया था, बोलो सर हमारे पास आ गया था ए जेड प्लस बी आ गया था, ठीक है, और माइनस का हमारे पास आ गया था पी सी जेड आ गया था, और माइनस का हमारे पास आ गया था पी डी आ गया था सर, अपॉन में अपने पास आ गया था, अपॉन में अपने पास आ गया था, क्या आ गया था कि ए जेड, सॉरी यहाँ पे क्या था पी डी था, अपॉन पी डी, ठीक है, अपॉन अपने पास क्या हो जाएगा, अपॉन अपने पास हो जाएगा ए जेड प्लस बी, ये बन जाएगा, ठीक है, उसके बाद माइनस क्या बन जाएगा सी क्यू जेड और माइनस क्यू डी, ये बन गया था अपने पास, ठीक है, अपने पास ये बन चुका था। अब इधर से हम लोग क्या लिख सकते हैं, ध्यान देना, अब जेड वाले एक साइड कर लो, जेड वाले हमारे पास क्या कर लो, एक साइड कर लो, जब जेड वाले एक साइड कर लेंगे तो अपने पास क्या बन जाएगा, बोलो sir A minus P C बन जाएगा, इंटू में अपने पास जेड हो जाएगा, ए माइनस पी सी हो जाएगा, इंटू में अपने पास जेड हो जाएगा, ठीक है, और प्लस हो जाएगा बी माइनस, यहाँ पे क्या बन जाएगा माइनस पी डी बन जाएगा, बी माइनस पी डी बन जाएगा, ठीक है, और अपॉन की बात कर लेता हूँ मैं, अपॉन की बात कर लेता हूँ, यहाँ पे आ जाएगा अपने पास ए माइनस सी क्यू आ जाएगा, A minus C Q into में जेड आ जाएगा, ठीक है, और plus B minus Q Z Q D आ जाएगा, पी माइनस क्यू डी आ जाएगा, ये बन जाएगा। अब उसके बाद अपने पास क्या हो जाएगा, तो बोलो सर हमारे पास आ जाएगा A minus P C, A minus P C into Z into Z, ठीक है। अब इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू हमें उठा के रखनी पड़ेगी कहाँ से, तो ध्यान से देखना, इसकी वैल्यू हमने उठा के रखी थी C P square minus A P, और इसकी वैल्यू उठा के रखेंगे C Q square minus A Q. चलो उठा के रख लेते हैं इसमें, तो उठा के रख लेंगे तो क्या बनेगा सर, तो इसको उठा के रखते हैं तो यहाँ से बन जाएगा, तो यहाँ से बन जाएगा प्लस सी पी स्क्वायर, ठीक है, और माइनस ए पी बन जाएगा, अपॉन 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 बन जाएगा A minus C Q, A minus C Q into Z, ठीक है, और प्लस अपने पास बन जाएगा सी क्यू स्क्वायर और माइनस ए क्यू बन जाएगा, माइनस ए क्यू। इतनी कहानी आई थिंक समझ में आ गई होगी, बड़ा आसान तरीके से चल रहा है, कुछ खास नहीं करना, इतना तो आप कर ही लोगे, ठीक है। तो जैसे हमने ये किया तो हम इसको फैक्टराइजेशन कर लेंगे। इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है, इन दोनों में अगर कॉमन देखेंगे तो अपने पास वैल्यू आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी A minus C P common ले लेंगे, A minus C P common ले लेंगे, इसमें ए माइनस सी पी अगर हम कॉमन ले लें, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, बोलो समय बन जाएगा जेड माइनस पी बन जाएगा। इसी प्रकार से नीचे वाले में देख लेते हैं, नीचे वाले में इस तरह कॉमन ले लेते हैं तो क्या कॉमन ले लेते हैं sir, A minus C Q common ले लेते हैं, A minus C Q common ले लेते हैं, तो यहाँ पे मेरे पास बन जाएगा क्या, जेड माइनस क्यू बन जाएगा, जेड माइनस क्यू बन जाएगा, ठीक है, ये बन गया। अब ध्यान से देखोगे तो ये जो मेरे पास है ये एक कांस्टेंट वैल्यू आ गई, ये मेरे पास क्या हो गया, कांस्टेंट वैल्यू आ गई, जिसको हम के नाम दे देते हैं। अगर हमें के नाम दे देते हैं तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, बोलो sir Z minus P upon Z minus Q बन जाएगा, Z minus P upon Z minus Q बन जाएगा, वेयर Where where k equal to k equal हमने क्या ले लिया, ए माइनस सी पी ले लिया है अपॉन में ए माइनस सी क्यू ले लिया है, ए माइनस सी क्यू ले लिया है। तो ये मैंने अपना ले लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारे पास फॉर्म बन गया, इसी फॉर्म को बोलते हैं नॉर्मल फॉर्म। यानी जब भी दो फिक्स पॉइंट होंगे तो आपको ऐसा नॉर्मल फॉर्म आपको बनाना पड़ेगा। आप चाहो तो हर क्वेश्चन में ऐसे बनाते फिरते रहना, या फिर सीधे आप याद करके सीधे अप्लाई कर लेना, जो भी फिक्स पॉइंट है उनको निकाल के सीधे अप्लाई कर लेना। फिक्स पॉइंट आपको वैसे भी क्वेश्चन जब भी क्वेश्चन बोलेगा ना, मैं आपको दिखाऊंगा क्वेश्चन किस टाइप से पूछता है, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन बोलेगा तो आपको फिक्स पॉइंट निकालने के लिए पक्का ही बोलेगा, तो आपको फिक्स पॉइंट निकालना पड़ेगा, तभी आपको पूरी कहानी अपनी अप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ऐसे नहीं बोल देता कि सीधे आपने, हाँ ऐसे भी बोल दे तो फिक्स पॉइंट निकाल के क्वेश्चन करोगे ज़्यादा आसान लगेगा आपको, है ना। तो इस तरीके से हमें काम करना पड़ता है। तो यही हमारा क्या कहलाता है, यही हमारा फॉर्म कहलाता है। देखो आप प्रूफ में अगर ध्यान से देख लो तो ये मुझे प्रूफ भी करना था, W minus P upon W minus Q equal to K, Z minus P upon Z minus Q, ये मुझे प्रूफ करना था, जो कि हमने इजीली प्रूफ कर लिया है। देखो आराम से प्रूफ भी हो गया है। इसका मतलब है कि रिजल्ट मेरे पास क्या होगा, hence the required result is proved, ठीक है, हेंस प्रूव्ड। अभी लिखने की क्या जरूरत है ना, समझ में आ गया होगा। थर्ड केस हमारे पास क्या है उसको समझ लेते हैं, थर्ड केस समझ लेते हैं। थर्ड केस क्या था क्वेश्चन में, थर्ड केस था कि if there is only one invariant point P then transformers may be put in the form is normal form. ये हमारा फॉर्म बन जाएगा। अब चलो हम उसकी बात कर लेते हैं। अब ओनली वन इनवेरिएंट पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है। तो जो इनवेरिएंट पॉइंट होता है वो उसको सेटिस्फाइड कर लेता है। तो ओनली वन में अभी हमने प्रूफ भी किया था, पी इक्वल टू हमारे पास क्या होता है, बोलो sir A minus D upon two C मैंने निकाला था, ठीक है, निकाला था। तो अगर उसको सेटिस्फाई भी करेगा तो बोलो क्या हो जाएगा, C P square minus A P और बराबर अभी हमने लिखा है बी माइनस पी डी, अभी हमने प्रूफ किया है, ठीक है, ऐसा कर लिया। नाउ ये हमारी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, ठीक है। वन अपॉन क्या था, डब्ल्यू माइनस पी था, क्या था, one upon W minus P, ठीक है। इसी को लेकर चलेंगे और कहानी को पूरा कर देंगे, ठीक है। तो डब्ल्यू वैल्यू उठा के रख लेते बेटा, डब्ल्यू वैल्यू हमारे पास क्या है, तो one upon W value sir हमारे पास होती है A Z plus B upon C Z और प्लस डी होती है सर, ठीक है, और माइनस पी हमारे पास हो जाएगा, ये हमारे पास बन गया। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, बोलो सर हमारे पास बन जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, रिवर्स करो, सारा बवाल करो, क्या बनेगा बताओ, जल्दी बताओ सीधे। तो सी जेड प्लस डी मैं सीधे लिख रहा हूँ, ठीक है, ये बन जाएगा हमारे पास, पूरा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, कॉमन नंबर ले लो, तो क्या बनेगा A minus C P, A minus C P into Z, ठीक है, और plus B minus P D बन जाएगा, बी माइनस पी डी बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा। बी माइनस पी डी की वैल्यू उठा के रख देंगे, क्या रख देंगे, C P square minus A P रख देंगे, तो इसको उठा के रख देंगे बेटा, तो क्या बन जाएगा, हो जाएगा C Z plus D upon A minus C P और into Z, A minus C P into Z हो जाएगा, और प्लस इसकी वैल्यू रख देंगे क्या, C P square, C P square और माइनस ए पी रख देंगे, ठीक है, ये रख दिया मैंने। तो अगर यहाँ तक रख दिया तो कहानी क्या बनेगी आगे, तो बोलो सर कहानी में कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, पहले इसको हम कॉमन ले लेते हैं ना, नीचे वाले कॉमन ले लेंगे तो क्या बन जाएगा, तो नीचे वाला कॉमन लेकर बन जाएगा अपने पास हम्म, कितना हो जाएगा, जैसा भी कॉमन लेकर फैक्टर किया था सेम वैसे ही करोगे तो ए माइनस सी पी आ जाएगा, ए माइनस सी पी आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा बोलो सर, जेड माइनस पी आ जाएगा, जेड माइनस पी आ जाएगा, ठीक है। और ऊपर वाले में हम कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं ताकि कट जाए, तो हम लोग ऐड सब्ट्रैक्ट सी जेड हमारे पास सही है, तो सी पी हमने क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर लिया, और सी पी हम क्या कर देंगे, ऐड कर लेंगे, सी पी क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो हो जाएगा हमारे पास। अच्छा एक चीज़ और देखो, डी हमारे पास था ना, तो ऐसा करो डी की वैल्यू जैसे यहाँ से निकाल लो, तो डी की वैल्यू यहाँ से निकाल लो, तो डी की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालूंगा तो कहानी प्रूफ हो जाएगी ना। तो डी की वैल्यू यहाँ से निकालो बेटा, क्या बनेगा, तो यहाँ से डी की वैल्यू रख दो, ऐड सब्ट्रैक्ट ना करो क्योंकि उसमें कटने वाली बवाल अभी डी वाला दिक्कत करेगा क्योंकि डी तो नीचे है नहीं। तो ऐसा करो यहाँ से हम डी की वैल्यू रख लेते हैं, तो यहाँ से टू पी सी माइनस तो रख देंगे, तो plus two P C minus minus A ये रख देंगे, ठीक है। इसको कैलकुलेट करेंगे, इसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो बोलो सर सी जेड, और सी जेड में हम लोग क्या कर देते हैं, एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है, ये माइनस इधर है तो इधर माइनस छोड़ेगा, ये क्या छोड़ेगा, माइनस छोड़ेगा, है ना। तो माइनस छोड़ेगा तो यहाँ माइनस छोड़ेगा तो यहाँ पे हो जाएगा टू पी सी के दो टुकड़े कर लेंगे, minus P C minus P C, तो हो जाएगा माइनस पी सी, ठीक है। और यहाँ पे भी करेंगे टुकड़े तो माइनस पी सी हो जाएगा, तो ए माइनस पी सी ऐसा हो जाएगा, ए माइनस पी सी हो जाएगा, और अपॉन में अपन ले लेंगे A minus P C, A minus P C यहाँ से, ठीक है, बन गया, उसे बन गया जेड माइनस पी, ये बन गया जेड माइनस पी। अब यहाँ से बन गया अपने पास, ठीक है। तो डिनोमिनेटर अलग अलग कर ले जाइए, अगर डिनोमिनेटर अलग अलग कर देंगे तो क्या बनेगा, इसमें सी कॉमन ले लेंगे, Z minus P, Z minus P, Z minus P खत्म हो जाएगा, तो बचेगा one upon C, sorry C common ले रहे हैं ना, तो C upon A minus P C बनेगा, ए माइनस पी सी बनेगा, ठीक है, और प्लस बन जाएगा one upon Z minus P बन जाएगा। इसके नीचे रखूंगा तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो one upon Z minus P बन जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, कहानी क्लियर हो गया। फिर से समझा दूं क्या कहानी, इसमें सी कॉमन लेंगे तो बनेगा जेड माइनस पी बनेगा, तो जब डिनोमिनेटर अलग करेंगे Z minus P Z minus P हमारा कैंसिल हो जाएगा, बचेगा C, C upon A minus P बन जाएगा। इसमें कुछ कॉमन लेने की जरूरत नहीं, जब इसके नीचे डिनोमिनेटर में लिखोगे तो ये हमारा दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, one upon Z minus P बचेगा। आई थिंक यहाँ तक समझ में आ गया होगा, कहानी क्लियर हो गई होगी, ठीक है। और इसको हम नाम दे देंगे क्या, इसको नाम दे देंगे कांस्टेंट नाम दे देंगे, तो ये अपने प्रूफ हो जाएगा। जगह है नहीं इतने में, ठीक है, तो हमें एक नया पेज और ऐड करना पड़ेगा इसमें। चलिए, तो हमने इसको क्या कर लिया, हम थोड़ा देखो शॉर्टकट मार रहे थे, लेकिन देखो हमें अलग पेज ऐड करना ही पड़ गया। तो डब्लू माइनस पी हम लोग कर लेंगे, वो जो कि हमने इसको नाम दे दिया के नाम दे दिया, के नाम दे दिया, तो के प्लस हमारे पास हो जाएगा one upon Z minus P हो जाएगा, ठीक है, ये बन गया। तो इसको हम क्या नाम देते हैं, where K is, where K is Where k is equal to, where k is equal to क्या बन जाएगा, तो बोलो सर के इज इक्वल टू हमारे बन जाएगा c upon c upon a minus c upon a minus C P, ये बन जाएगा, ठीक है। और this is normal form, this is required result, ये मुझे प्रूव करना था। तो आई थिंक सभी को समझ में आ गया होगा कैसे हमारे पास ये कहानी लानी पड़ती है। कभी कभी ये के ही प्रूव करना होता है आपको, ये भी आपको दिखाना पड़ता है, ठीक है। अगर यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई, चलो आगे लेकर चलते हैं आप लोग को हम, और एंड पॉइंट में आपको लेकर चलते हैं। देखो सारी कहानी, सारा खेल हम लोग समझ चुके हैं। पैराबोला क्या होता है? A linear fractional bilinear fix with one fix point z naught is called parabolic. अगर वन फिक्स पॉइंट आता है हमारे पास जेड नॉट आता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? पैराबोलिक बोलते हैं। एंड और इसका जो एक्सप्रेस फॉर्म होता है वो ये होता है, आपको याद होना चाहिए, इसको याद कर लो जल्दी से, ठीक है, इसको याद कर लो। A linear fractional transformation with two different fix point, अगर हमारे पास दो डिफरेंट फिक्स पॉइंट आते हैं, जेड वन और जेड टू आ जाते हैं, तो हमारे पास ये फ्रैक्शनल फॉर्म हो जाता है, ये फ्रैक्शनल फॉर्म हो जाता है, इसको याद कर लो आप, ठीक है, इसको याद कर लो। अगर बोल देता है अगर if z equal to infinity है तो यही यही फॉर्म हमारा इस टाइप से बन जाता है, वो तो कहानी अलग बात हो गई है ना, ये बात तो आपको याद रखना है कि टू डिफरेंट फॉर्म के लिए हमारे पास पहले वन डिफरेंट फॉर्म के लिए ये होता है, टू डिफरेंट फॉर्म के लिए होता है, लेकिन अगर वन फिक्स पॉइंट आ जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? पैराबोलिक बोलते हैं। वन डिफरेंट फॉर्म आ जाता है क्या बोलते हैं? पैराबोलिक बोलते हैं। और अगर हमारे पास टू डिफरेंट फिक्स पॉइंट आ जाते हैं तो उसको बोलते हैं हाइपरबोलिक बोलते हैं, हाइपरबोलिक बोलते हैं। लेकिन कंडीशन क्या है के अगर के हमारे पास क्या हो जाए, अगर के हमारे पास ग्रेटर देन जीरो हो जाए तब, ठीक है, के अगर ग्रेटर देन जीरो हो जाए तब, है ना। और दूसरी कहानी इलिप्टिकल का बोलते हैं जब हमारे पास के जो होता है ई की पावर आई अल्फा के फॉर्म में आ जाए और जो अल्फा हो वो डज नॉट इक्वल टू क्या रहे, जीरो रह जाए, तो उसको हम इलिप्टिकल बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? इलिप्टिक बोलते हैं, ठीक है। और लॉक्सोड्रोमिक का बोलते हैं, इसी में जो के की वैल्यू हमारे पास कांस्टेंट जो वैल्यू आती है के हमारे पास आती है, अगर वो हमारे पास ए इंटू ई की पावर आई अल्फा के फॉर्म में आती है तो मेरा जो ए होता है a does not equal to one हो और अल्फा जो है डज नॉट इक्वल टू जीरो आ जाए, ठीक है, डज नॉट इक्वल टू क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो ऐसे a does not equal to one हो और अल्फा जो है does not equal to zero आ जाए, देन तो हम लोग क्या कहते हैं, और जो हमारे पास ए और अल्फा है और दोनों ही दोनों हमारे पास क्या हो जाए, Real number हो जाए, ठीक है, तो मैं उसको लॉक्सोड्रोमिक कहता हूँ और ये मेरा पॉजिटिव भी होना चाहिए, ये बात याद रखना। तो कहानी को हम फिर से एक बार पूरा लिख देते हैं ताकि आपको याद रहे, नहीं तो ऐसे भूल जाओगे आप, ठीक है। क्या क्या केस हमने सीखा, हमने जब सीखा पहला केस हमने क्या सीखा कि पैराबोलिक कब होता है, जब ओनली वन फिक्स पॉइंट रहे, ठीक है। तो किसी भी फंक्शनल में पैराबोलिक कब होता है, पैराबोलिक हमने क्या सीखा, पैराबोलिक, ठीक है, पैराबोलिक हमने कब सीखा, जब ओनली वन फिक्स पॉइंट रहे, फिक्स्ड पॉइंट रहता है तो उसको हम पैराबोलिक बोलते हैं। और इसका नॉर्मल फॉर्म क्या होता है, तो नॉर्मल फॉर्म याद रखो, नॉर्मल फॉर्म याद रखो वन अपान ओमेगा यानी सॉरी डब्लू माइनस पी, यानी वो जो पॉइंट फिक्स पॉइंट, अगर फिक्स पॉइंट को अगर पी नाम दे रहे हैं तो फिक्स पॉइंट पी हमारे पास हो जाता है, तो one upon W minus P हो जाता है, और यहाँ पर हो जाता है के और बन जाता है plus one upon Z minus P बन जाता है, ये बन जाता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पैराबोलिक फॉर्म बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पैराबोलिक फॉर्म बोलते हैं। लेकिन इसी में जब ओनली हमारे पास क्या आता है, अब यहाँ पे केस बन जाता है, जब टू डिफरेंट फिक्स पॉइंट होते हैं तो हमारे पास केस बन जाता है। तो, तो समझ में आ गया सर। लेकिन टू डिफरेंट फिक्स पॉइंट के लिए, two different different fix point, fixed point की बात कर लेते हैं, तो उसमें अगर हम पी एंड क्यू मान लेते हैं, पी एंड क्यू मान लेते हैं, ठीक है, पी एंड अगर क्यू मान लेते हैं तो अपने पास क्या कहानी हो जाती है, वहाँ पे अपने पास कहानी बन जाती है, तीन कैटेगरी बन जाती है। पहला बन जाता है क्या, पहला बन जाता है, पहला केस क्या बन जाता है, पहला केस बन जाता है हाइपरबोलिक, जिसके लिए के हमारा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। पहला बन जाता है हमारे पास हाइपरबोलिक, पहला बन जाता है के ग्रेटर देन जीरो अगर हो गया, ये जो हमारे पास के, और के कौन सा होता है, इसके लिए हमारा पास नॉर्मल फॉर्म याद रखना है आप लोग को कि नॉर्मल फॉर्म होता है हमारे पास कि डब्ल्यू माइनस पी अपन, याद रखो W minus P upon W minus Q, this is equal to हमारे पास होता है के इंटू में होता है हमारे पास Z minus P upon Z minus Q होता है, ऐसा होता है। तो के ग्रेटर देन हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा यहाँ पे हमारे पास, तो क्या बोलेंगे, तो इसको बोल देंगे हाइपरबोलिक, हाइपरबोलिक ये बोल देते हैं। अब दूसरा फॉर्म हमारे पास क्या आता है, ए की पावर अगर आई अल्फा के फॉर्म में अगर हमारे पास के आ रहा है, ए की पावर आई अल्फा के फॉर्म में कोई अगर के हमारे पास आ रहा हो, जो अल्फा रहे वो डज नॉट इक्वल टू क्या रहे, जीरो रहे। अगर अल्फा जो रहे हमारे पास वो डज नॉट इक्वल टू क्या रहे, zero, where alpha is does not equal to zero. तो मैं इसको क्या नाम देता हूँ, इसको इलिप्टिकल नाम देता हूँ, इलिप्टिक, इलिप्टिक नाम दे देता हूँ मैं इसको, मैं क्या नाम देता हूँ, इलिप्टिक नाम दे देता हूँ, ठीक है। उसके बाद हमारे पास लॉक्सोड्रोमिक जो हमारे पास होता है उसके लिए के जो हो रहा है ए इंटू आई अल्फा के फॉर्म में रहता है। इसको याद रखो कि तीसरे पॉइंट के लिए हमारे पास क्या कहानी आई कि जो हमारे पास के रहे, के रहे ए इंटू आई आई अल्फा के फॉर्म में होता है, जो ए हमारा है does not equal to one होना चाहिए, जो अल्फा हमारे पास है does not equal to zero होना चाहिए, ए क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। ये सारी चीज़ आपको याद, ये कंडीशन ही मेन होती है, ठीक है। A does not equal to one होना चाहिए, alpha does not equal to zero होना चाहिए, और ए, ए हमारा जो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, और ए और बी दोनों ही कैसे होना चाहिए, बोथ ही Real number, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास जो ए और अल्फा है बोथ आर Real number होना चाहिए। अगर ये सारी कंडीशन होल्ड करता है तो मैं इसको नाम देता हूँ क्या, इसको नाम देता हूँ, इसको नाम क्या नाम देते हैं, इसको नाम देते हैं हम लोग, ठीक है, लॉक्सोड्रोमिक, लॉक्सोडर्मिक, लॉक्सोडोर्मिक, तो इस तरीके से आप लोग को याद रखना है। ये सारी कहानी आई थिंक सबको समझ में आ गई होगी कैसे हमारे पास होगा, ठीक है। ये फॉर्म भी आपको याद हो गया होगा, या अब ये हमारे पास कंडीशन इनको याद कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये कुछ पॉइंट हमने आपको बता दिए हैं, इनको आप याद रखोगे। अगर आप इनको याद रखोगे बेटा तो आपको ये कहानी जो मैंने अभी समझाई अगर ये आपको याद रहती है, ठीक है, तो मैं विश्वास बता रहा हूँ कि जो मैं अब क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ इन क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ से कानपुर में bsc msc और क्या bsc msc की बात छोड़ो, ये अगर आप csir net और gate की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पे भी आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरह यूज होते हैं, ठीक है। चलिए अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो चलो हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं इसी में। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आ गया, पहला क्वेश्चन के सोल्यूशन की बात करता हूँ मैं। सीधे w equal to z रखो तो z बराबर हमारे पास क्या बन जाएगा, z बराबर z upon z minus two बन जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे अपन तो क्या बन जाएगा बोलो sir, z square minus two z और माइनस जेड इधर भेज देंगे बराबर जीरो कर लेंगे, इधर से जेड की वैल्यू निकाल लेंगे, जेड की वैल्यू जीरो कामा थ्री आ जाएगी, जीरो कामा थ्री। इतना तो आप कर ही लोगे। There are two fix point and different fix point आ गया, तो डिफरेंट फिक्स पॉइंट आ जाए तो हमारे पास तीन चीज़ें हमारे पास निकल के, देखो एक तो हमारे पास पहले कैंसिल हो जाता है क्या, पहली चीज़ हमारे पास कैंसिल हो जाती है कि ये सर पैराबोला तो नहीं होगा, अगर पैराबोला नहीं होगा तो हमारे पास क्या होता है, हाइपरबोला हो सकता है, अब हमारे पास एलिप्टिक हो सकता है या फिर लोसोड्रोमिक हो सकता है। अब यहाँ पे अगर ऐसा हो गया तो अगर टू डिफरेंट फिक्स पॉइंट आ जाते हैं तो हमारा फॉर्म क्या होता है, डब्ल्यू माइनस टू होता है, डब्ल्यू माइनस पी, पी मतलब यहाँ पे जीरो दिया गया, ठीक है, अपॉन फिर हमारे पास क्या होता है, डब्ल्यू माइनस क्यू, क्यू हमारे पास थ्री दिया गया, is equal to K, is equal to हमारे पास क्या होता है, के होता है। अच्छा तो ऐसा नहीं लेना है तो आप ऐसे ही कर लो, इसी में जो हमारे पास डब्ल्यू दिया गया इसी में जीरो और थ्री घटा दो तो सीधे आपका आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ज़्यादा आप याद मत करो, लेकिन इतना तो आपको याद ही करना पड़ेगा कि W minus P W minus Q है ना, इसको ऐसे रख लो तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, तो सर इसमें देख लेते हैं, तो यहाँ पे जहाँ जीरो घटा लेंगे तो हो जाएगा z upon z minus two, ठीक है, और ये पलट जाएगा, थ्री घटा देंगे इसमें तो क्या हो जाएगा, तो इसमें अगर हम ऐसे थ्री घटा देते हैं तो थ्री गुणा कर लेते हैं तो जो बन जाएगा पलट के पूरा क्या लिख लेंगे, ठीक है, पूरा पलट के लिख लेंगे तो क्या बन जाएगा, z minus two upon three से गुणा करो इसमें तो हो जाएगा जेड माइनस थ्री जेड यानी कि टू जेड हो जाएगा, ठीक है, माइनस टू जेड और थ्री टू जा सिक्स यानी प्लस का सिक्स हो जाएगा, सिक्स माइनस टू जेड बन जाएगा, ये बन जाएगा। कहानी क्लियर हो गया, इसी में मैंने कर दिया, ठीक है, आपको याद नहीं तो आप ऐसे कर सकते हो। तो यहाँ से के क्यू आपके आराम से निकल आएगी, तो z minus two z minus two देखो आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो रहा है, z minus two z minus two आपका क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है। तो यहाँ पे क्या बना, ऊपर बन गया जेड माइनस जीरो भी लिख सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो अपना क्या, इसमें लिख सकते हो जेड माइनस थ्री लिख सकते हो, क्योंकि बनाना हमारे जेड माइनस थ्री बनाना है। तो ऊपर बचा क्या बोलो सर, हमारे पास बचा माइनस वन बाई टू बचा, वन बाई टू हमारे पास माइनस का बचा। देखो फिर से मैं समझाता हूँ, ये बात आपको याद रखना, देखो आप सीधे तो के की वैल्यू याद रखो, सब याद रखो तो आप उसमें रख दो, लेकिन अगर याद नहीं है तो सर कैसे करेंगे, याद ना हो तो आप बना लो। मैं आपको एक्सप्लेन फिर से कर रहा हूँ, ये चीज़ मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ध्यान देना, मैं इसको थोड़ी डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूँ, नहीं तो ये चीज़ आप गड़बड़ कर दोगे। तो यही मेन है, अगर ये गड़बड़ हो गया तो सब गड़बड़ हो गया। देखो मैं क्या बता रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे मेरे पास ये आया तो डब्लू, तो डब्लू की वैल्यू क्या रखेंगे सर, ये रख देंगे जेड upon z minus two, ठीक है, माइनस जीरो कर देंगे, upon z upon z minus two और माइनस थ्री कर देंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व किया तो हमारे पास क्या आ गया, बोलो सर हमारे पास आ गया माइनस जेड, ठीक है, माइनस जेड अपॉन आ गया सिक्स माइनस टू जेड आ गया। हम बोल रहे हैं आपको फॉर्म वही लिखना है, क्या लिखना है, z minus zero upon z minus three, क्या था, z minus p upon z minus q, form वही याद रखना, ठीक है, जो फॉर्म आपको था वही फॉर्म याद रखना। फॉर्म क्या था कि sir k into z minus one upon z minus two, यानी इसी फॉर्म में आपको याद रखना है। चलो मैं अप्लाई कर लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ कैसे हमारा ये प्रूफ होगा, ठीक है। तो जैसे हमारे पास क्या है कि माइनस वन अपॉन इधर माइनस टू कॉमन लेंगे तो माइनस, देखते हैं क्या बना था, मैंने मिटा ही दिया, तो एक बार चेक कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आई थिंक माइनस माइनस यहाँ पे आई थिंक नहीं होगा, ठीक है, कैलकुलेट कर लेना। तो माइनस का आ जाएगा, माइनस का अगर वन बाई टू हम कॉमन ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, जेड माइनस जीरो आ जाएगा अपॉन जेड माइनस थ्री। इस फॉर्म में आपको बनाना पड़ेगा, मैं सीधे लिख रहा हूँ, आपको बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे सर, इसमें कॉमन वॉमन लीजिए तो ऑटोमेटिक वो बन ही जाएगा, आपको चिंता मत करिए। और नहीं बन रहा है तो कुछ ऐड सेपरेट करो या मल्टीप्लाई करो, कुछ भी करो, लेकिन आपको बनाना उसी फॉर्म में होता है। तो यहाँ से आपका के निकल आता है, ईजिली के निकल आएगा। तो देखो आपका here k is equal to इतना निकल आया। अगर के मेरा इतना निकल आया है तो फिर आप फॉर्म याद करेंगे। फॉर्म मेरा क्या था, फॉर्म मेरा क्या था, देखो ध्यान से, के मेरा पॉजिटिव है नहीं तो हाइपरबोलिक भी खत्म, पैराबोलिक पहले ही खत्म हो गया था। अब के निगेटिव आ चुका है तो हम इतने दोनों फॉर्म में से अगर सोचेंगे तो अगर मेरा के निगेटिव आ चुका है तो मैं इन दोनों फॉर्म में से सोचूंगा, देखूंगा कौन से फॉर्म में ये जा रहा है, ठीक है, कौन से फॉर्म में ये जा रहा है। तो बनाने का प्रयास करते हैं, तो बनाने का प्रयास करते हैं के इक्वल टू वन बाई टू है, माइनस वन बाई टू है, तो हेयर के इक्वल टू क्या है मेरा मिला, हेयर के इक्वल टू मिल गया मुझे। थोड़ा मैं अगले पेज में सॉल्व कर लेता हूँ तो कहानी समझ में आएगी। हेयर के इक्वल टू मिल गया minus one by two, minus one by two का मतलब हुआ ए की पावर, यानी कि इसको वन बाई टू ए की पावर आई पाई बोल सकता हूँ, ए की पावर आई पाई बोल सकता हूँ। ये मेरे पास बन गया ए, ये मेरे पास बन गया अल्फा, ठीक है, ये मेरे पास ए बन गया, ये मेरे पास बन गया अल्फा, यानी कि मेरे पास क्या हो जाएगा, ए बराबर मुझे मिल गया वन बाई टू मिल गया और अल्फा बराबर मुझे मिल गया क्या, पाई मिल गया। तो जब ऐसा हो जाए अल्फा और ए मिल रहा है, ए मेरा क्या ग्रेटर देन जीरो भी है, अल्फा मेरे पास क्या है डज नॉट इक्वल टू जीरो है, ए मेरे पास डज नॉट इक्वल टू वन है, सारी कहानी प्रूव कर रहा है। तो अगर सारी कहानी प्रूव कर रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, तो this is normal form. And जो मेरे पीछे प्रूफ हुआ है ये इसका क्या बना, नॉर्मल फॉर्म बन गया है। और ये मेरा जो बना है ये के वैल्यू डिफाइन कर रहा है कि एक ऐसा होगा लॉक्सोडर्मिक होगा। तो मैप इज, तो बोलेंगे map is, map is loxodromic, loxodromic, ये हमारा बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन लगाएंगे, ठीक है। अगले प्रश्न में अगर मैं चलूँ तो इस तरह मैं अगले प्रश्न की बात कर लेता हूँ, सेकंड नंबर की बात कर लेता हूँ। सेकंड नंबर हमारा क्या कह रहा है कि w equal to three i z plus one upon z plus i, इसमें भी जहाँ w वहाँ z रख दो तो मेरे पास क्या बन जाएगा, सीधे रख दो तो z is equal to three i z plus one upon z plus i ये बन जाएगा, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो बन जाएगा z square minus two i z minus one, this is equal to zero. इसको सॉल्व कर लेना, तो इसको सॉल्व कर लोगे तो z equal to i comma i आ जाएगा, मतलब ओनली वन फिक्स पॉइंट आ गया, तो वन फिक्स पॉइंट आ गया, वन फिक्स पॉइंट आ गया, फिक्स पॉइंट। और अगर वन फिक्स पॉइंट आ जाता है तो उसको क्या नाम देते हैं, उसको पैराबोलिक नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, पैराबोलिक नाम देते हैं। उसका नॉर्मल फॉर्म क्या होता है, तो नॉर्मल फॉर्म लिख लेते हैं इसका, नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म आपका क्या होता है उसको लिख लेते हैं, ठीक है। तो बन जाता है डब्लू, सीधे मैं लिख रहा हूँ one upon W minus P होता है, पी मतलब हमारे पास आई है, दिस इक्वल टू रख देंगे। तो ये सीधे मैं अप्लाई कर रहा हूँ, तो सीधे डब्लू की वैल्यू हमारे पास क्या है जो है इसी में माइनस आई कर लेंगे, कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेट करने के बाद आपको नॉर्मल फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है। चलो मैं लिख देता हूँ, कैलकुलेट करने के बाद सीधे मैं लिख देता हूँ यहाँ पर क्या बनेगा, तो बन जाएगा sir Z plus I upon two, ठीक है, आई जेड प्लस वन ये बन जाएगा सर, ठीक है। इसको और कैलकुलेट कर लेंगे तो Z plus I upon two I Z plus one को और कैलकुलेट करेंगे तो क्या बनेगा। अच्छा इसमें आई अगर कॉमन ले लो, अगर इसमें आई भी कॉमन ले लो क्योंकि तो मुझे ये बनाना आई इधर आई प्लस वन को क्या बोलेंगे, आई स्क्वायर बोलेंगे माइनस का, तो आई स्क्वायर तो आई इसमें कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा मेरे पास ये, क्योंकि मुझे तो वो भी तो देखना है, मुझे भाई अपना आई भी डालना है, जेड माइनस पी होता है वहाँ पे one upon Z minus P, तो ये मुझे डाल दिया मैंने, ठीक है। अब इसको मुझे और कैलकुलेट करना है तो इसको कैलकुलेट कर लेना। कैसे कैलकुलेट करेंगे सर, आई को ऐड करेंगे, आई को सेपरेट करेंगे ताकि डिनोमिनेटर को स्प्लिट करें, आराम से कहानी प्रूव करें। तो यहाँ पे इसको मैं अगला क्या स्टेप में करूँगा, ध्यान देना। तो अगले स्टेप में प्रूव कर लूँगा यहाँ पर जेड इक्वल टू हमारे पास क्या बन जाएगा, सॉरी वन अपॉन, आसान होता है ये, बस थोड़ा मैं थोड़ा स्पीड में करा रहा हूँ क्योंकि लेक्चर बहुत लेंथी हो रहा है ना, बात को समझिए, हमारे लेक्चर लेंथी हो रहा है, हम सोच रहे हैं कि डेढ़ घंटा ज़्यादा लेक्चर ना जाया करे, इसलिए हम थोड़ा सा स्पीड में कर रहे हैं। तो वन प्लस हमारे पास हो जाएगा टू आई अपॉन हो जाएगा हमारे पास जेड माइनस आई हो जाएगा, ठीक है। और इसका हमारे लिख देंगे one upon Z minus Z minus I, और ये लिख देंगे वन अपॉन टू आई, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ध्यान से देखोगे तो इतना हो गया। अब वन अपॉन आई को क्या बोलते हैं, बोलो सर, वन अपॉन आई को बोल देते हैं one upon Z minus I, और ये माइनस हो जाएगा आई अपॉन टू, ये बन गया के, ये बन गया हमारा फॉर्म। तो फॉर्म बन गया नॉर्मल फॉर्म, ये हमारा क्या होता है, इसका नॉर्मल फॉर्म हो जाता है, यानी इसका नॉर्मल फॉर्म क्या बना, one upon W minus I बन गया, this is equal to one upon Z minus I और माइनस बन गया आई बाई टू, ये हो गया, this is called normal form. आराम से बना लिया। अब अगर मैप की बात करूँ, मैप इज, तो map is, map is parabolic.